नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सौरभ और आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है यह है इंस्टॉलमेंट। एग्जाम के अगर वेटेज की बात करूं तो यहां पर 10 शिफ्ट में यदि आपका पेपर हुआ SSC, CGL या CHSL का, तो एक से दो शिफ्ट में आपका पेपर में सवाल जो है वो इंस्टॉलमेंट के बन जाते हैं। उसमें भी ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो कंपाउंड interest का इंस्टॉलमेंट होता है। हालांकि मैं इस वीडियो के अंदर आपको सिंपल interest और कंपाउंड interest दोनों के इंस्टॉलमेंट के ऊपर मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा, ठीक है। तो इन डेप्थ हम चीजों को देखेंगे, साथ ही साथ हम यहां पर समझेंगे कि क्या होता है और शॉर्ट ट्रिक के जरिए हमारा फोकस कभी भी फॉर्मूले के ऊपर नहीं रहेगा। शॉर्ट ट्रिक फटाफट क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। हालांकि फॉर्मूला हम देखेंगे। तो देखिए, जब भी हम शॉपिंग करते हैं, कोई बड़ा चीज हमें खरीदना है, जैसे घर खरीदना है या कार खरीदना है या कोई लोन लेना है, तो हमारे दिमाग में एक सवाल आता है, should I pay in cash और should I pay in installment, यानी कि मैं इसको नगद भुगतान कर दूं या मैं इसे किस्तों में पे करूं। इंस्टॉलमेंट का मतलब होता है हिंदी में किश्त। तो ये जो चीज है, ये सवाल है, इसका आंसर जो है हम इस वीडियो में समझेंगे कि इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहे। आपके SSC, CGL एंड CHSL का बेस्ट प्रिपरेशन हो रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। 12 बजे दोपहर को और शाम को 5 बजे डेली बेसिस पे मंडे टू फ्राइडे आपको दो लेक्चर्स मिलते हैं, जिसमें 12 बजे वाले शिफ्ट में आपका maths और रीजनिंग का लेक्चर आता है, इवनिंग वाले शिफ्ट में आपके पास जीएस और इंग्लिश का लेक्चर आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शुरुआती तौर पे मैं आपको बताऊंगा, यहां पर सबसे पहले हम देखेंगे इंस्टॉलमेंट, जो कि आपके साधारण ब्याज का इंस्टॉलमेंट है, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा हम पहले करेंगे, यानी किश्त साधारण ब्याज का। फिर मैं आपको ले चलूंगा कंपाउंड interest में भी, और उसमें भी हम समझेंगे कि जो इंस्टॉलमेंट के सवाल आते हैं उसको कैसे लगाना है। तो सबसे पहली बात हमें जो सीखना है वो है टर्मिनोलॉजीज। तो आइए समझते हैं पहले टर्मिनोलॉजीज क्या क्या है। चलिए देखिए, एक छोटे से एग्जाम्पल के जरिए मैं आपको सारी चीजें सिखाऊंगा, ठीक है। तो सारी चीजें समझते चलिए मेरे साथ। मान लीजिए कि आप किसी दुकान में जाते हैं, आपको क्या खरीदना है, आपको खरीदना है मोबाइल फोन, ठीक। मोबाइल फोन आपको खरीदना है। मोबाइल फोन आप खरीदने के लिए गए और मोबाइल फोन जैसे आपने खरीदने के लिए गए तो सपोज करिए कि आपको सात हजार रुपए का मोबाइल फोन पड़ा, सात हजार रुपए का मोबाइल फोन पड़ा। तो ये है दाम इस मोबाइल का, कितना, सात हजार रुपया, ठीक। तो आप सोचे कि अरे यार सात हजार रुपए का मोबाइल फोन है तो मैं खरीदूं तो कैसे खरीदूं। आपके पास उस वक्त होते हैं चौबीस सौ रुपए केवल। तो आप दुकानदार से बोलते हैं भैया मेरे पास तो अभी केवल चौबीस सौ रुपया है, तो मैं अभी आपको चौबीस सौ रुपए दे देता हूं, बाकी अमाउंट मैं आपको बाद में दे दूंगा। तो दुकानदार कहता है चलो ठीक है, लेकिन वहां पे कुछ कंडीशंस होते हैं। तो अभी ये जो चौबीस सौ रुपए आपने दिया, ये चौबीस सौ रुपए का एक नाम होता है, ठीक है। तो इस चौबीस सौ रुपए को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं कैश पेमेंट या cash down payment. Cash payment या फिर आप इसको क्या कह सकते हैं, कैश डाउन पेमेंट। हिंदी वाले क्या लिखेंगे, नकद भुगतान। क्या है ये, नकद भुगतान। कितने का हमने भुगतान किया यहां पर, हमने यहां पर दे दिया उसे चौबीस सौ रुपया, ठीक है। तो ये जो नकद भुगतान है इसे हम क्या कहेंगे? चौबीस सौ रुपए जो हमने अभी अभी के अभी दुकानदार को जो वैल्यू दे दिया, इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम कहते हैं नकद भुगतान यानी कि कैश पेमेंट। क्लियर है? पहली टर्म समझ में आ गया कैश पेमेंट का मतलब क्या होता है? यानी कि देखिए अभी आपका काम कंप्लीट नहीं हुआ, अभी आपको और पैसे देने बचे हुए हैं, तो अभी रिमेनिंग जो बचा हुआ है उसको हम क्या कहते हैं? ये तो कैश पेमेंट हो गया। अब जो बाकी बचा हुआ है उसको हम क्या कहते हैं? आउटस्टैंडिंग अमाउंट, आउटस्टैंडिंग अमाउंट, ठीक है, आउटस्टैंडिंग अमाउंट। इसका मतलब क्या है? आउटस्टैंडिंग अमाउंट को हिंदी में कहते हैं हम बकाया राशि, ठीक, बकाया राशि, बकाया राशि, ठीक। अब देखिए ये बकाया राशि कितना है आप खुद ही बताइए। अगर सात हजार रुपए से आपने अभी दो हजार चार सौ रुपए आपने पेमेंट कर दिया, कैश डाउन पेमेंट तभी के तभी आपने दे दिया, दुकानदार आपको मोबाइल फोन दे भी रहा है, लेकिन वो मोबाइल फोन का दाम तो कितना है? सात हजार रुपए, मतलब बैलेंस कुछ अमाउंट बच गया। कितना अमाउंट बच गया? तो यहां से इन दोनों को माइनस कर दोगे, सात हजार में से चौबीस सौ माइनस करोगे तो छियालीस सौ रुपया आएगा, यानी फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपया जो है ये आपको अभी पेमेंट करना बचा हुआ है। तो यही आपका क्या कहलाता है? यही आपका कहलाता है बकाया राशि यानी आउटस्टैंडिंग अमाउंट, ठीक है। अब देखिए दुकानदार भी थोड़ा सा यहां पर अपना फायदा देखेगा। अगर वो आपको पैसे दे रहा है तो यहां पर आपको इतने ही पैसे नहीं लौटाने होंगे, आपको ब्याज सहित वो दुकानदार कहता है कि ब्याज सहित आप इसको लौटाएंगे। तो आप कहते हैं कि कितने वर्षों में, तो फिर वो दुकानदार कहता है चलो ठीक है चार वर्षों में लौटाना। यदि चार वर्षों में सपोज करिए कि यहां से आप जो है चार वर्षों के बाद आप इसको लौटाते हैं और दस प्रतिशत के हिसाब से आप इसको लौटाते हैं, टेन परसेंट के हिसाब से, और ये जो दस प्रतिशत है पर एनम है और ये सिंपल interest के हिसाब से आप लौटाते हैं, क्योंकि अभी मैं साधारण ब्याज पढ़ा रहा हूं आपको, तो साधारण ब्याज के हिसाब से इसको समझ लेते हैं पहले एक बार। अब आप खुद ही बताइए, साधारण ब्याज हमने पढ़ के रखा हुआ है, तो सिंपल interest मैं उम्मीद करता हूं कि आपने पूरा सिंपल interest का वीडियो देखा हुआ है और अब कंपाउंड interest का भी देखा हुआ है। अब मैं सारी चीजें यहां पे डायरेक्ट यूज करूंगा। चार वर्षों में दस प्रतिशत के हिसाब से पर एनम यदि सिंपल interest है तो आप खुद ही बताइए दस प्रतिशत और चार वर्ष यानी कि कितना हुआ बताइए, चालीस परसेंट आपने ब्याज दिया होगा, ये तो आपका ब्याज है ना। तो आपको जो अमाउंट देना होगा यानी अमाउंट जो ड्यू है, अमाउंट जो ड्यू है, ठीक है, इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, देय राशि, देय राशि, ठीक। इसको थोड़ा सा आप नोट करके रखेंगे सारी चीजें, क्योंकि यहां पर जो टर्मिनोलॉजीज है उसी के ऊपर सवाल होता है। तो बकाया राशि अलग है, प्रिंसिपल अमाउंट अलग है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। तो देय राशि कभी भी दे दिया तो ये अमाउंट ड्यू होता है। अब आप खुद ही बताइए अमाउंट ड्यू क्या है। चालीस प्रतिशत तो आपका क्या है, ब्याज ही हो गया। जो प्रिंसिपल होता है ये अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, इसमें यदि चालीस प्रतिशत आप देंगे तो एक सौ चालीस प्रतिशत जो है आपका अमाउंट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? एक सौ चालीस परसेंट जो है ये आपका अमाउंट हो जाएगा, और किसका, तो यहां से आपके छियालीस सौ रुपया का। तो बताइए भाई छियालीस सौ रुपए का कितना होता है, एक सौ चालीस प्रतिशत। तो इसका एक सौ चालीस प्रतिशत यदि हम निकालेंगे तो यहाँ से परसेंटेज दो जीरोस कट जाएँगे, छियालीस से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो शून्य एक बार आ रहा है, छियालीस इंटू छह करोगे चौरासी एटी फोर, फिर फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स प्लस इतना करोगे तो सिक्स फोर फोर ज़ीरो। तो अमाउंट ड्यू जो है वो देय राशि जो है वो 140 प्रतिशत है और ये आपका जो है साधारण ब्याज कहलाता है। अभी लेकिन हम साधारण ब्याज डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आप फिर यहाँ से कहते हैं दुकानदार को, अरे भाई मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं आपको यहाँ पर छियालीस सौ रुपए की बजाय इतने सारे रुपए दे दूँ, छह हजार चार सौ चालीस रुपए। तो दुकानदार बोलता है चलिए ठीक है, एक दूसरा रास्ता है, आप मुझे किस्तों में पेमेंट करिए, यानी कि हर वर्ष हर वर्ष में आप मेरे को कुछ कुछ अमाउंट पेमेंट करके थोड़ा सा आप मेरे को इसको पेमेंट कर दीजिए, तो आपका जो है पैसे कम लगेंगे। तो ये बात आपको समझ में आती है कि अब यहाँ से चलो ठीक है मैं किस्तों में पेमेंट कर दूँगा। तो किस्तों में जैसी पेमेंट करने की बारी आती है तो हर वर्ष हम एक फिक्स्ड अमाउंट देते हैं। यहीं से आप इंस्टॉलमेंट का डेफिनेशन भी लिखेंगे कि इंस्टॉलमेंट क्या होता है कि एवरी ईयर या कोई भी एक टाइम फिक्स्ड होता है, मंथली भी हो सकता है, ईयरली भी हो सकता है, सिक्स मंथली भी हो सकता है, टू मंथली भी हो सकता है। तो इस फिक्स्ड पीरियड में हम एक फिक्स्ड अमाउंट पेमेंट करना चालू करते हैं, ठीक है। तो हमारा जो इतना ज्यादा पेमेंट जो करना था वो थोड़ा सा कम हो जाता है, थोड़ा सा फायदा होता है। देखते हैं कैसे। तो मान लीजिए मान लीजिए अब देखिए यहाँ से अब मैं जो आपको बताऊँगा हमारा सवाल ऐसे ही सॉल्व होगा, ठीक। तो यहाँ से थोड़ी गौर से बातों को समझिएगा, एक बार आप समझ जाएँगे तो विद इन सेकेंड्स हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अब यहाँ पर टोटल कितना टाइम गया, चार वर्ष गया। मतलब देखिए ये पहला वर्ष यहाँ से गुजरा, आपने यहाँ पर कुछ इंस्टॉलमेंट पे कर दिया। दूसरा वर्ष गुजरा, आपने यहाँ पर फिर से कुछ इंस्टॉलमेंट पे कर दिया। तीसरा वर्ष गुजरा, आपने फिर से यहाँ पर इंस्टॉलमेंट पे कर दिया। और चौथा वर्ष गुजरा और फिर से आपने यहाँ पर फाइनली इंस्टॉलमेंट पे करके सब कुछ यहाँ पर हिसाब चुकता कर दिया। ये जो चार इंस्टॉलमेंट है, मैं मान लेता हूँ सौ रुपए के चार इंस्टॉलमेंट हमने दिए, सौ, सौ, सौ और सौ, ठीक। अब देखिए इंस्टॉलमेंट देने का मतलब क्या है, आपका जो ब्याज लगता है वो हमेशा बकाया राशि पर लगता है, यानी आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर लगता है। इस चीज का आप नोट बना के रखिए कि ब्याज किस पर लगता है, तो आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर लगता है, यानी बकाया राशि पे लगता है। अब जैसे ही सपोज करिए ये सौ जो है ये एक माना हुआ वैल्यू है, ये एक माना हुआ वैल्यू है, ठीक। तो ये पहले वर्ष के अंत में जब आप सौ दे दिए तो यहाँ पर आप तीन वर्षों का ब्याज देने से बच जाएँगे, ये एक, दो और तीन वर्ष, क्योंकि आप यहाँ पर जो अमाउंट दे रहे हैं साधारण ब्याज के हिसाब से वो चार वर्षों के अंत में दे रहे हैं। ये वाला सौ रुपए चाहे आप इंस्टॉलमेंट के हिसाब से दें चाहे आप साधारण ब्याज में दें, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये सौ का सौ होगा क्योंकि चार वर्ष तक ये पैसा आपके हाथ में है, तो अगर आपके पास है तो इस पे आपको चार वर्षों का ब्याज देना होगा। ये वाला जो सौ रुपए आपने दे दिया तीसरे वर्ष के अंत में, तो आप इस सौ रुपए को एक वर्ष कम रखें। एक वर्ष कम रखने का मतलब यहाँ पर अगर आप एक वर्ष और रखते हैं तो ये वाला जो सौ रुपए जो आपने तीसरे साल के अंत में दे दिया उसमें दस परसेंट देने से आप बच गए, क्योंकि ब्याज की दर आपकी दस परसेंट है। मतलब अगर आप इसको यहाँ पर ना देकर यहाँ पर देते तो एक सौ दस रुपया लगता। बात समझ में आ रही है?
अब यहां से जो ये वाला है इस पे आपने दो साल का ब्याज बचा लिया, क्योंकि आपने दो वर्षों के अंत में ही इतना पैसा पेमेंट कर दिया, मतलब एक वर्ष का दस परसेंट और अगले वर्ष का दस परसेंट, दो वर्षों का दस दस परसेंट करके बीस परसेंट आप देने से बच गए। तो इसके बजाय आप यहां साधारण ब्याज में दोगे तो कहीं ना कहीं आपको ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे, जो कि है एक सौ बीस रुपया। सेम ये जो है इसके बजाय अगर आप यहां पर इसको पेमेंट करें तो एक, दो और तीन वर्ष का तीस प्रतिशत और एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ता, जिससे आप बच जा रहे हैं। इंस्टॉलमेंट में आपने पहले साल के अंत में ही दे दिया, तो यहां पर अगर आप इसको पे करेंगे चार वर्षों के अंत में तो एक सौ तीस देना होगा। मतलब कुल मिला के आपको यहां पर देना कितना हुआ, सौ प्लस एक सौ दस प्लस एक सौ बीस प्लस एक सौ तीस, तीनों चारों को जोड़ोगे तो चार सौ साठ रुपया होगा। ये चार सौ साठ रुपए जो है ये आपके अमाउंट ड्यू यानी कि देय राशि के बराबर होती है। अब यहां से आप खुद ही बताइए कि चार सौ साठ के बराबर कितना, छह हजार चार सौ चालीस रुपया। तो अब सवाल में हमको इतना ही करना है, बस इसको जोड़ेंगे, ये देय राशि के बराबर कर देंगे, सॉल्यूशन आपका इतना ही बनेगा, चार सौ साठ बराबर इतना, इसको जोड़ने के बाद। अब आपसे अगर पूछा जाए कि बताइए किस्त की अमाउंट क्या है, इंस्टॉलमेंट का वैल्यू क्या है, तो सौ रुपये आपका इंस्टॉलमेंट। अगर चार सौ साठ बराबर इतना तो सौ रुपए का मान निकाल सकते हैं, कितना आसान सी बात है। Six four four zero divided by four sixty multiplied by hundred. अब देखिए इसको कैलकुलेट कर लीजिए कितना आ रहा है। यहां से यदि मैं इसको जीरो जीरो काटूं, दो से काटोगे तेईस बार जाएगा, इसको दो से काटोगे तो थ्री ट्वेंटी टू आ रहा है, ठीक। एक बार और तेईस से काटने पर यहां पर एक बार जाएगा, फिर नौ कैरी ओवर हो गया, बानवे चार बार कटेगा, मतलब इसका वैल्यू चौदह सौ रुपया आ रहा है। मतलब ये जो सौ यूनिट हमने लिया, ये जो सौ यूनिट हमने लिया, ये चौदह सौ रुपया के बराबर है। अब आप खुद ही सोचिए, आपने सौ सौ के चार बार किस्त दिए, मतलब चौदह सौ रुपया पहले साल के एंड में, चौदह सौ रुपया दूसरे साल के एंड में, चौदह सौ रुपया तीसरे साल के एंड में और चौदह सौ रुपया चौथे साल के एंड में, और आपने किस्त को पेमेंट कर दिया, पूरा जो आपका अमाउंट ड्यू था वो पूरा का पूरा हो गया कंप्लीट। मतलब आप खुद बताइए कि आपने पैसे दिए तो कितने दिए भाई, आपने चौदह सौ को चार बार दिया, किस्तों के हिसाब से देखा जाए तो चौदह सौ को मैंने चार बार दिया, जो कि कितना हुआ फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज ही हुआ। और यहां पर यदि आप साधारण ब्याज के हिसाब से दे रहे थे तो आपको इतना ज्यादा पैसे देने पड़ रहे थे, तो फायदा हुआ कि नहीं हुआ? तो आप इस चीज का नोट कर सकते हैं कि जब भी हम किस्तों में पेमेंट करते हैं तो वो हमेशा प्रिंसिपल से तो ज्यादा होगा, यानी कि जो आपका बकाया राशि उससे ज्यादा होता है, लेकिन जो प्रिंसिपल प्लस interest यानी कि जो अमाउंट ड्यू है चार वर्षों के बाद जो देय राशि है उससे कम होता है, तो थोड़ा सा फायदा यहां पे आपको हो जाता है इंस्टॉलमेंट। सारे टर्म्स मैंने आपको बता दिए, एक बार अच्छे से नोट कर लीजिए, इसको समझिए कि मैंने यहां पर जो भी चीजें लिखी हुई है, ठीक है। नकद भुगतान का मतलब क्या है, बकाया राशि का मतलब क्या है, किस्तों का मतलब क्या है, इंस्टॉलमेंट का मतलब सौ यूनिट है, ठीक है, और ये आपका अमाउंट ड्यू है देय राशि। तो अब आपको समझ में आने लगा होगा कि अगर इंस्टॉलमेंट के ऊपर सवाल आए तो इसको कैसे हमें हल करना है। यहां से सारी चीजें समझने के बाद अब यहां से रेट ऑफ interest का सवाल आ जाए, चाहे आपके बकाया राशि के ऊपर सवाल आ जाए, चाहे आपके पास किस्तों के ऊपर सवाल आ जाए, चाहे रेट ऑफ interest के ऊपर सवाल आ जाए, सारे सवाल आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मैं सारे सवाल एक एक करके आपके सामने स्क्रीन में लेकर आता हूं, एक एक करके देखते हैं।
तो पहला सवाल देखते हैं यहां से, annual interest, annual installment which which will discharge a debt of 10,750 due in 4 years at the rate of 5% per annum. 5% ब्याज की दर से 4 वर्षों के बाद 10,750 रुपए की देय राशि, राशि देय है तो वार्षिक किस्त क्या होगी आपको निकालनी। तो सवाल ऐसा ही बनता है, आपको देय राशि दी गई है, मतलब जो अमाउंट ड्यू है वो आपको दिया हुआ है, ये आपका प्रिंसिपल नहीं है, ये आपका देय राशि है। तो देखिए सिंपल से मैं आपको बताऊंगा, एक बार और मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा देता हूं कि किस तरीके से हमारा किस्त पे होता है। 4 वर्षों की बात हो रही है, तो पहले वर्ष के अंत में आपने सपोज 100 का यहाँ पे भुगतान किया, दूसरे वर्ष के अंत में फिर से आपने 100 का भुगतान किया, तीसरे वर्ष के अंत में आपने फिर से 100 का भुगतान किया और चौथे वर्ष के अंत में आपने फिर से 100 का भुगतान किया और आपने पूरे के पूरे किस्त को रफा दफा करके पेमेंट करके हटा दिया। ठीक, तो देखिए <clears throat> ये 5% के हिसाब से आपको देना है। तो ये 100 रुपए, आखिर वाला 100 रुपए, चाहे आप 4 वर्षों के अंत में दे चाहे इंस्टॉलमेंट में दे, ये 100 का 100 रहेगा। लेकिन ये जो पिछला वाला 100 है जो कि 3 वर्षों में आपने पे कर दिया, इसमें आप 5% देने से बच गए, मतलब यहाँ 105 रुपए आपको देना पड़ता अगर आप किस इसके हिसाब से पेमेंट करें, आखिर में अगर पे करें तो। ये जो है इसमें 5% का 2 बार, यानी कि 10% आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, मतलब 110 रुपया देना होगा। ये वाला जो 5, इसमें आपको, अ, यानी कि पहले वर्ष के अंत में जो 100 दे दिया, इसकी जगह पे आपको 115 देना होगा, क्योंकि यहां पर आपका 5%, 5%, 5% के हिसाब से 15% एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप 100 रुपए को 3 वर्ष और रखोगे तो ये 115 बन जाएगा। ठीक, यदि हम इसको सम अप करें तो देखिए कितना आएगा, 5 और 15 20 हो गया, प्लस 10 करोगे 30, मतलब 30 और 430 जो है इतना टोटल वैल्यू बन रहा है। देखिए सवाल में आपको इतना ही पेन चलाना है, सवाल में आपको इतना ही पेन चलाना है। एक बार और मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे ये सारी चीजें आपको लिखा दी। तो 430 रुपया जो है, ये 430 का वैल्यू आपको दिया हुआ है सवाल में, कितना, 10,750 रुपया। ठीक है, और साथ में आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है एनुअल पेमेंट। तो एनुअल पेमेंट हमने कितने का माना है, 100 रुपया का माना है। तो क्या आप 100 का वैल्यू निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? आपका जवाब होगा बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। देखिए सिंपल से लैंग्वेज में आप देखिए यहां से इसका क्या हो रहा है, इसका 25 करोगे, 25 गुणे करोगे तो इतना ही आएगा। तो इसका भी 25 गुणे कर लेते हैं, इसका मल्टीप्लाइड बाय 25 कर लेते हैं तो 2500 रुपए हो जाएगा। ठीक, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है, क्योंकि 430 में 25 मल्टीप्लाई करने पर ही तो वैल्यू आ रहा है, और ये हमारा देय राशि हिसाब से, हमारे हिसाब से, और देय राशि बराबर इतना दिया मतलब 25 गुना है, तो ये इंस्टॉलमेंट जो कि 100 गुना है वो भी आपका यहाँ पर इतना हो जाएगा। मतलब 2500 के 4 इंस्टॉलमेंट आपने दिए, 10,000 रुपए में हो गया पेमेंट कंप्लीट। यहाँ पर अगर आप आखिर में दोगे 10,750 रुपए एक्स्ट्रा आपको देने पड़ रहे हैं। ठीक है, चलिए आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अब इस सवाल को आप खुद से लगा पाएंगे ऐसी मेरी उम्मीद है, क्योंकि यहां पर मैंने बस वैल्यूज चेंज किए हैं और ये अब आपसे बनना चाहिए। देखिए दिया हुआ है कि इतना अमाउंट जो है is payable after 6 year. If he wants to pay 6 installments, find each installment at the rate of Eight percent per annum. देखिए छह साल के बाद इतना अमाउंट जो है देना है, यदि वो छह बराबर किस्तों में चुकाना चाहता है तो वे प्रत्येक किस्त कितने होगी यदि ब्याज की दर आठ प्रतिशत। आपने बस पढ़ लिया इस सवाल को, डायरेक्टली आपको इतना ही लिखना है। पहला आखिरी वाला किस्त जो है वो सौ का बनता है, इसके पिछले वाला एक सौ आठ का, इसके पिछले वाला एक सौ सोलह का, ठीक है, क्योंकि आठ प्रतिशत के हिसाब से सोलह परसेंट हो जाएगा। इसके पिछले वाला एक सौ चौबीस, इसके पिछले वाला एक सौ बत्तीस, तो पांच हो गया एक सौ चालीस, छह हो गए। जोड़िए इसको, एक दो तीन चार पांच छह, इसको जोड़ेंगे तो देखिए आठ और बत्तीस ये दोनों चालीस होता है, छह सोलह और चौबीस भी चालीस होता है, और ये चालीस है, यानी तीन बार चालीस करोगे एक सौ बीस आ जाएगा, एक कैरी फॉरवर्ड, और ये छह प्लस एक सात सौ बीस हो गया। मतलब सात सौ बीस का मान आपको दिया हुआ है, सात सौ बीस का मान आपको कितना दिया हुआ है सवाल में, बत्तीस हजार चार सौ रुपया। बस इतना ही चलाना है हमको पेन एग्जाम में। और आपसे पूछ रहा है सौ का मान, तो सौ का मान बताइए कौन सी बड़ी बात है, बत्तीस हजार चार सौ डिवाइडेड बाय सात सौ बीस हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय यहां पर हंड्रेड, ठीक। अब यहां से यदि इसको सॉल्व करें, क्योंकि देखिए सात सौ बीस का मान इतना दिया हुआ है, सौ का मान आपको निकालने को कहा गया, तो बत्तीस हजार चार सौ डिवाइडेड बाय सात सौ बीस ये एक यूनिट का वैल्यू होगा, और यहाँ पे चार सौ से मल्टीप्लाई करना होगा। यदि मैं इसको सॉल्व करूं तो एक जीरो इससे कट जाएगा, अट्ठारह से चार गुना होता है, ये अट्ठारह से कटेगा एक सौ अस्सी बार, ठीक है, चार से काटोगे तो यहाँ पैंतालीस आएगा, पैंतालीस इंटू सौ यानी रुपीज फोर्टी फाइव हंड्रेड, ठीक, ये कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड, पैंतालीस सौ रुपया में आपका काम हो जाएगा यहाँ पे, ठीक। तो चार किस्त आपको देने हैं पैंतालीस सौ रुपए के, उससे आपका जो है पूरा का पूरा अमाउंट जो है छह वर्षों में वो क्लियर हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई इंस्टॉलमेंट का। आगे बढ़ते हैं, एक सवाल और सिमिलर पैटर्न का यहां पर आपके स्क्रीन के ऊपर है। यहां दिया हुआ annual payment will discharge the dept of this much due in three years at five percent simple interest. तो आपको बताना है कि यहां पर एनुअल पेमेंट क्या होनी चाहिए, ठीक है, पांच प्रतिशत साधारण ब्याज के हिसाब से तीन वर्ष में यदि सैंतालीस हजार दो सौ पचास रुपए का ऋण चुकाना है, यानी कि तो भुगतान कितना करना पड़ेगा, ठीक है, वार्षिक भुगतान कितना करना पड़ेगा, यानी वार्षिक किस्त के हिसाब से आपको यहां पर बताना है। तो सबसे पहली बात पांच प्रतिशत और तीन वर्ष देख लिया आपने, चालू हो जाइए। पहले लिखेंगे सौ, फिर आप लिखेंगे एक सौ पांच, फिर आप लिखेंगे एक सौ दस, तीनों को जोड़ देंगे कितना आ गया तीन सौ पंद्रह आ गया। अब तीन सौ पंद्रह का मान कितना दिया हुआ है, तीन सौ पंद्रह का मान दिया हुआ है सैंतालीस हजार दो सौ पचास, और आपको क्या करना है, आपको इंस्टॉलमेंट का वैल्यू निकालना है, तो सौ का वैल्यू आपको निकालना है। तो ये हो जाएगा forty four seven two five zero divided by, यहां नीचे आ जाएगा तीन सौ पंद्रह मल्टीप्लाइड बाय यहां पर सौ का मान निकालना था तो सौ आ जाएगा। बस इतना ही हमें करना है एग्जाम, ठीक। अब देखिए इसका वैल्यू बता सकते हैं कितना आएगा, नौ से यदि मैं काटूं तो ये नौ से कट जाएगा, नौ से कितने बार कटेगा? अगर तीन बार सत्ताईस से फिर 45 आ रहा है तो पांच बार कटेगा। इसको यदि मैं नौ से काटूं पांच बार, फिर बाईस आ रहा है तो दो बार अट्ठारह से, फिर चार आ रहा है तो फाइव जीरो आ जाएगा, ठीक। अगर मैं इसे पांच से काटूं एक बार आर तो सात बार जाएगा, इसको पांच से काटूं तो वन जीरो फाइव जीरो आएगा। यदि मैं इसको सात से काटूं तो पंद्रह, एक सौ पन-, एक सौ पचास बार जा रहा है, मतलब पन-, एक सौ पचास इंटू सौ, तो पंद्रह हजार रुपए का किस्त आपको देना पड़ेगा यहां पर तीन वर्षों के लिए। सी जो है सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं ये आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है यहां पर कैसे हमें यहां पर किस्तों के सवालों को लगाना है जब साधारण ब्याज के हिसाब से सवाल बन रहा है। चलिए कुछ और सवाल देखते हैं। अगला यहां पर सिंपल सा सवाल एक और दिया हुआ है, annual installment will discharge the डेप्ट of 9300 due in five years at 12% simple interest. तो 12% के हिसाब से पांच वर्षों में अगर तिरानवे सौ रुपया का राशि दे है तो वार्षिक किस्त क्या होगी? तो आपको बस ये देखना है सिंपल सी लैंग्वेज में, यहां पर देखिए पांच वर्ष दिया है और 15% दिया, तो 100 लिखेंगे, 112 लिखेंगे, 124 लिखेंगे, 136 और 148, ठीक, इसको जोड़ लीजिए। अगर जब मैं यहां पर 12 देख रहा हूं और 48 देख रहा हूं, दोनों को जोड़ने पर 60 आएगा, 24 और 36 दोनों को जोड़ने पर 60 आएगा, 60 प्लस 60 कितना हो गया, 120 हो गया। तो 20 मैं लिख लेता हूं यहां पर, एक कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 प्लस 1 यानी कि 620। 620 रुपया का मान दिया हुआ है 9300 और 100 का मान निकालना है तो कौन सी बड़ी बात है, 9300 डिवाइडेड बाय 620 ये हो जाएगा एक का मान मल्टीप्लाइड बाय 100। अगर मैं इसको दो जीरोस को ऊपर नीचे से काट लूं, 31 से काटोगे ये दो बार कटेगा और ये जो है ये आपका 30 बार कटेगा, दो से काट लो तो ये 15 बार कटेगा, 15 इंटू सौ करने पर रुपीस 1500 रुपया बन जाएगा, ठीक, 1500 रुपया यानी कि ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक बातें समझ में आ गई, क्लियर है कैसे इसको सॉल्व करना है इस तरीके के क्वेश्चन को, ठीक है। बार बार मैंने इस पैटर्न के क्वेश्चन को वैल्यूज चेंज करके आपके सामने लाया है ताकि इस तरह, इस तरह का सवाल अगर आ गया विद इन सेकेंड्स आप इसको सॉल्व कर सके, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, यहां से दिया हुआ है at what the annual payment of 900 in 5 years at 15% per annum will discharge our debt of what amount, यानी 900 रुपए के वार्षिक किस्त 15% के हिसाब से पांच वर्षों में किस धनराशि का कर्ज चुकाएगी। देखिए यहां से अब सवालों को थोड़ा सा हम चेंज कर रहे हैं। आपको यहां पर इस सवाल में देय राशि निकालनी है, यानी कि आपको क्या निकालना है, यहां पर अमाउंट ड्यू निकालना है। तो अगर आप यहां पर 900 रुपए के हिसाब से पांच वर्षों में आप 15% के हिसाब से ब्याज को यानी कि इंस्टॉलमेंट के हिसाब से चुका रहे हैं, यानी आखिर वाला 900 तो 900 रहेगा, आखिर वाले 900 में कोई चेंज नहीं होगा। इसके पिछले वाले 900 में आपने एक्स्ट्रा जो है यहां पर 15% बचा दिया, 15% जो है वो 900 का कितना होता है, वो होता है 135, मतलब 135 रुपया जो है वो, वो आप बचा, बचा लिए। अगर आप इसको आखिर में पे करेंगे तो इतना आपको चुकाना पड़ेगा। अगला वाला किस्त जो है 900 रुपया का है, इस 900 रुपए में आप 30% बचा लेंगे क्योंकि 15% 15% के हिसाब से दो वर्ष ये आपका एनुअल इंस्टॉलमेंट है, यानी कि 30%, तो यहां पर 270 रुपया जो है ये एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ेगा आखिर में। इसके बाद वाला जो 900 है उसमें आपको 135 और देना होगा इसमें, यानी कि 405 रुपया।
इसके बाद आखिर वाला यानी कि पहले वर्ष के अंत में ही आपने जो 900 दे दिया, उस 900 में आपको अब यहाँ पर 20% देना होगा। 20% यानी कि क्योंकि सॉरी 15% इंटू चार यानी 60% आपको देना होगा। यानी अब आपको यहाँ पर इतने से काम नहीं चलेगा, 540 रुपए देने होंगे, ठीक है। तो इतना पूरा अमाउंट जो है वो ड्यू अमाउंट रहेगा आपका पाँच वर्षों के अंत में, जिसको आप 900 900 के पाँच इंस्टॉलमेंट यानी 4500 रुपए देकर ही आप उसको चुकता करते रहे। लेकिन सवाल में आपको देय राशि निकालनी है, तो इंस्टॉलमेंट में मैंने पहले वाले आखिर वाले में तो 900 का 900 रखा, लेकिन जो चौथे वर्ष के अंत में दे दिया उसमें आप पांच परसेंट देने से बच गए, तो एक्स्ट्रा पांच परसेंट ये चुका रहा है कि नहीं चौथे वर्ष में। तीसरे वर्ष के अंत में एक्स्ट्रा यहाँ पर तीस परसेंटेज बचा रहा है, सॉरी पंद्रह परसेंटेज है, ये तीस परसेंट बचा रहा है, ये पैंतालीस परसेंट बचा रहा है और ये साठ परसेंटेज बचा रहा है आपका। तो ये देय राशि जो है टोटल इतनी हो जाएगी। अब बताइए टोटल कितना आएगा, इसको बस टोटल करना है हमें, इन सबको जोड़ोगे पांच बार है तो पैंतालीस सौ आएगा, ठीक। यदि मैं इसको जोड़ने जाऊँ तो ये 135 और इसको चलिए ऐसे ही जोड़ लेते हैं, पांच प्लस पांच यहाँ पर दस आ जाएगा, ठीक, और ये आपका बन गया दस प्लस पंद्रह, पांच यानी कि पंद्रह, ठीक, और दो और दो चार हो गया, चार प्लस चार आठ हो गया, आठ प्लस पांच करोगे तो तेरह आएगा, ठीक। इन दोनों को यदि हम जोड़ दें तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगा 58 बन जाएगा, five eight five zero, five eight five zero इतना टोटल अमाउंट आपका देय राशि है, जिसको हम पैंतालीस सौ रुपए में ही कंप्लीट कर ले रहे हैं, क्योंकि हम किस्तों में यहाँ पर पेमेंट कर रहे हैं। तो सवाल में आपसे देय राशि पूछा था तो देय राशि इतनी हो जाएगी। क्लियर है? चलिए अगला सवाल देखते हैं यहाँ से। Akshay borrowed fifteen thousand rupees and return six thousand five hundred after six years. After ten years from starting he return thirteen thousand four sixty and settled his account. What is the rate of interest? देखिए अक्षय ने क्या किया, पंद्रह हजार रुपए का साधारण ब्याज के हिसाब से उधार लिया। छह साल के बाद आपने यहाँ पर अक्षय ने क्या किया, छह हजार पांच सौ रुपए चुका दिया और शुरुआत के से दस वर्षों के बाद उसने इतना रुपए देकर कर्ज से मुक्त हो गया। तो ब्याज की दर ज्ञात करनी है। अब देखिए सबसे पहली बात, जब तक आपको बताया नहीं जा रहा है यहाँ पर, चलिए बताया है यहाँ पर साधारण ब्याज है, तो यहाँ सिंपल interest का सबसे पहले तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। सिंपल interest बराबर होता है P R T divided by सौ, ठीक है, जिसमें आपका जो प्रिंसिपल होता है ये प्रिंसिपल आपके बकाया राशि पर लगता है। बकाया राशि का मतलब कि आपके जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उस पर लगता है ये interest, ठीक है। जब भी आपको यहाँ पर, जब भी आपको किसके बारे में सवाल आ गया, ब्याज के बारे में सवाल आ गया, तो आपका interest जाना चाहिए interest के ऊपर, यानी कि सिंपल interest के ऊपर। आपका ध्यान किस पर जाना चाहिए, साधारण ब्याज के ऊपर, कि हमने कितना साधारण ब्याज दिया, और वो साधारण ब्याज हो जाएगा principal into rate into time बटा सौ। यदि आप इस प्रक्रिया को कर सके कि आप साधारण ब्याज कितना है इसकी ज्ञात कर सके, गणना कर सके, और उसको आप इक्वल कर दे principal into rate into time बटे सौ से, तो आपका जो है रेट ऑफ interest निकल जाएगा। और यही हमको करना है, ठीक है। कोई भी फॉर्मूला मैं आपको नहीं बताऊँगा, बस ये डेफिनेशन जो है सिंपल interest का वो आपको पता होना चाहिए, ठीक। चलिए अब देखिए, समझिए यहां से, अक्षय ने कितने का उधार लिया? पंद्रह हजार रुपए का उधार लिया, और यहां से छह वर्ष गुजरे, सिक्स इयर्स गुजरे, और सिक्स इयर्स के बाद उसने क्या किया, उसने यहां से छह हजार पांच सौ रुपए लौटाए, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज उसने लौटाए। जैसे ही वो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज लौटाएगा तो अब यहां पर जो बकाया राशि है ये हमने पेमेंट कर दिया, तो बकाया राशि कितना होगा, पंद्रह हजार माइनस छह हजार पांच सौ। बात समझ में आ रही है? पंद्रह हजार जो है इस पर छह वर्षों तक ब्याज लगेगा, लेकिन इसके बाद छह वर्ष के बाद जैसे ही आप यहां पर छह हजार पांच सौ रुपए लौटा देंगे तो अब ब्याज जो लगेगा वो पंद्रह हजार रुपए पर कैसे आप लगा सकते हैं, क्योंकि छह हजार पांच सौ तो लौट गया। मतलब अब यहां से आठ हजार पांच सौ रुपया ये आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट है, यानी बकाया राशि, ये चार वर्षों के लिए चलेगा, क्योंकि यहां से शुरुआत से ten years from the starting, तो शुरुआत से दस इयर्स की बात हो रही है तो छह छह वर्ष तो पहले गुजर गए, चार वर्ष और, चार वर्ष और है, इसके बाद आपने इतने पैसे चुका दिए, मतलब तेरह हजार चार सौ साठ रुपए आपने चुकाए और आपने इस किस्त से मुक्ति पा ली। तो यहां पर आपको रेट ऑफ interest निकालना है। तो सबसे पहली बात आप खुद बताइए कि रेट ऑफ interest निकाले तो कैसे निकाले। सबसे पहले आपको समझना होगा कि प्रिंसिपल वैल्यू जो है वो आपका पंद्रह हजार रुपए है, अमाउंट कितना है तो वो आपका है छह हजार पांच सौ रुपए यहां चुकाया हमने, और हमने यहां पर कुछ वैल्यू चुकाया, तो इन दोनों को जोड़ना होगा। इन दोनों को आप जोड़ेंगे तो आपका वैल्यू आ जाएगा साठ, ठीक, पांच प्लस चार यानी नौ, छह प्लस तीन यानी उन्नीस यहां पे आ जाएगा। इतना आपने यहां पर अमाउंट दिया। तो देखिए अब ब्याज होती क्या है, ब्याज यही होती है कि मूलधन पहले कुछ था और हमने जो पैसा एक्स्ट्रा पेमेंट किया, इन दोनों में जो एक्स्ट्रा पेमेंट हमने किया वही हमारा interest कहलाता है। तो यहां से यदि कोई आपसे साधारण ब्याज पूछे तो साधारण ब्याज ऐसा ही जो हो जाएगा वो इन दोनों का डिफरेंस हो जाएगा, यानी फोर नाइन सिक्स जीरो। अब ये फोर नाइन सिक्स जीरो आया तो कैसे आया, ये फोर नाइन सिक्स जीरो क्या है, साधारण ब्याज है, और ये आया पंद्रह हजार में छह सालों का साधारण ब्याज और आठ हजार पांच सौ में चार वर्षों का साधारण ब्याज। क्लियर है, बात समझ में आई? एक बार और रिपीट कर देता हूं मैं। देखिए ये आपका ब्याज है और ये कौन सा ब्याज है, तो ये साधारण ब्याज है। और ब्याज किस पर लगती है, तो बकाया राशि पर लगती है, यानी अमाउंट आउटस्टैंडिंग जो है उस पर लगता है। सबसे पहले तो आपने जब पंद्रह हजार रुपए का अमाउंट लिया शुरुआती तौर पे, तो ये छह वर्षों के लिए आपने यहां पर पेमेंट किया, मतलब कि आपने अपने हाथ पे रखा इसको। जैसे ही आप छह हजार पांच सौ दे देते हैं तो अब आउटस्टैंडिंग अमाउंट आठ हजार पांच सौ हो जाता है, तो आठ हजार पांच सौ पे चार वर्षों का ब्याज लगेगा। तो अब सिंपल सी बात है कि साधारण ब्याज है फोर नाइन सिक्स जीरो बराबर हो जाएगा पंद्रह हजार रुपए पर छह वर्षों का ब्याज, यानी six R by hundred into six. ये वाला स्टेप समझ में आया? यह है principal rate by multiplied by time, और यहां से आपका आ जाएगा आठ हजार पांच सौ, आठ हजार पांच सौ में आर बाय हंड्रेड और यहां पे आ जाएगा चार वर्ष, ठीक। अब देखिए कुछ चीजों को आप मेंटली कैलकुलेट करना चालू करिए। ये जो फॉर्मूले है ये फॉर्मूले आपको मेंटली कैलकुलेट करना होगा। ये चीज मैंने एक बार आपको एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा कि पंद्रह हजार रुपए पर छह वर्षों का ब्याज और आठ हजार पांच सौ पे चार वर्षों का ब्याज। लेकिन हम यहां पर क्या करेंगे, डायरेक्टली इसको इस तरीके से ना लिखकर हम क्या करेंगे, पंद्रह हजार में इसको हम डायरेक्टली ऐसा लिखेंगे, पंद्रह हजार में छह वर्ष का ब्याज और यहाँ पर 8500 में चार वर्ष का ब्याज, ठीक। और यहाँ पर आर बटा सौ को बाहर लिख लेंगे, तो ये दो जीरोस, इन दोनों जीरोस को और इन दोनों जीरोस को काट देंगे। तो अगर हम इसको जोड़ लें तो यह हो जाएगा 900 प्लस यहाँ पर चार इंटू एटी फाइव एट फिफ्टी करोगे तो यहाँ पर 900 आ रहा है, प्लस यहाँ से 340 आ रहा है। दोनों को जोड़ने पर वैल्यू आ जाएगा 1240। 1240 आर जो है वो इसके बराबर है 4960 के। तो क्लियरली आप देख रहे हैं इसका चार गुने हो रहा है, मतलब रेट ऑफ interest जो है वो कितना होगा, फोर परसेंटेज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज है, इस टर्मिनोलॉजीज को आपको समझना होगा, ठीक। और इसको आपको समझना होगा कि पंद्रह हजार पे छह वर्षों का ब्याज और एटी फाइव हंड्रेड पे चार वर्षों का जो टोटल ब्याज है वो आपके इसके बराबर हो जाएगा, जो कि आपका सिंपल interest है, ठीक है। कुछ और सवाल मैं आपको लेकर आता हूं यहाँ पर, ताकि आपको रेट ऑफ interest निकालने के सवालों को कैसे सॉल्व करना है आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक। जैसे कि अगला सवाल दिया हुआ है यहाँ पर, Manish borrowed sixteen thousand at the rate of simple interest. After three years he pays back seven thousand and at the end of seven years he pays he paid twelve thousand five seventy to repay the loan. What is the rate of interest charge? तो मनीष ने साधारण ब्याज की किसी दर से सोलह हजार रुपए लिए थे उधार, तीन साल के बाद सात हजार उसने लौटा दिए और भुगतान कर दिया। सा, सात वर्ष के अंत में उन्होंने इतना दे दिया और भुगतान कर दिया, तो ब्याज क्या है? देखिए कुछ चीजें मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे पिछले वाले में लिखा था, लेकिन आप डायरेक्टली समझिए यहाँ पर प्रिंसिपल सोलह हजार रुपए है, अमाउंट कितना उसने भुगतान किया, तो भाई उसने यहाँ पर सात हजार रुपए अलग दिया और यहाँ पर बारह हजार पांच सौ सत्तर रुपए अलग दिया, यानी टोटल उसने उन्नीस हजार पांच सौ सत्तर रुपए दिया। मतलब जो interest निकल के आया वो कितना आया, पैंतीस हजार पैंतीस सौ सत्तर रुपए आपका ब्याज आया। इतना क्लियर है? अब यहां से आप समझिए कि सोलह हजार रुपए जो है, इस सोलह हजार रुपए पर तीन वर्षों का ब्याज लगा होगा, और जैसे ही यहां पर उसने सात हजार रुपए पेमेंट कर दिया तो यहां से अब नौ हजार रुपए पर रिमेनिंग चार वर्षों पे ब्याज लगा होगा, क्योंकि टोटल सात वर्ष के अंत में उन्होंने ऋण चुका दिया। तो आपको डायरेक्टली ये समझना है कि साधारण ब्याज कितना है, थ्री फाइव सेवन जीरो है, जो कि किसके बराबर होगा, सोलह हजार पर तीन वर्षों का ब्याज प्लस उन्नीस नौ हजार पर चार वर्षों का ब्याज, ठीक। और आर बाय हंड्रेड दोनों में कॉमन है तो मैं आर बटा सौ को यहां पर लिख, इतना ही बस कैलकुलेशन हमें करना है, ठीक। बहुत ही तेजी से आप इसका कैलकुलेशन कर सकते हैं, दो जीरोस दो जीरोस यहां से कट जाएंगे, ठीक। और यहां से ये कितना है बताइए, ये चार सौ अस्सी बनेगा, ये फोर एट्टी प्लस यहां से जो वैल्यू आ रहा है ये बन जाएगा आपका थ्री हंड्रेड सिक्सटी आर। तो इन दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आएगा वो आपका रेट ऑफ interest दे देगा। तो रेट ऑफ interest कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा थ्री फाइव सेवन जीरो और बटा में आपका ये वैल्यू आ जाएगा। तो यहां से जीरो, ये चौदह आ जाएगा और यहां पर आठ आ जाएगा, ठीक। तो बताइए भाई इसका वैल्यू कितना आ रहा है। अगर इसको हम कैलकुलेट करें, दो जीरो यहां से कट जाएंगे, सात से काटोगे यहां बारह आ रहा है, सात से काटोगे तो यहां पर फिफ्टी वन आ रहा है, तीन से काटोगे तो यहां चार आ रहा है, यहां पे सत्रह आ रहा है। यदि मैं इसको चार से काटूं तो ये बन जाएगा four point two five percentage, यानी चार दशमलव दो पांच प्रतिशत का जो है आपका ब्याज हो जाएगा। ए सवाल का सही उत्तर। क्लियर है यहां पर कि रेट ऑफ interest के ऊपर सवाल आ गया तो क्या करना है, आपका ध्यान सीधा जाना चाहिए interest पे कि interest हमने कितना दिया। फिर आपको क्या करना है, आपको सिंपल interest का फॉर्मूला लगाना है कि अलग-अलग प्रिंसिपल पे कितने कितने समय पर हमने ब्याज दिया। वहां पे आपको सिंपल interest का formula P R T by hundred से आपका रेट ऑफ interest को इक्वेट कर देंगे, ठीक है। यानी यहां से जो ब्याज मिला वो इसके बराबर होगा, वहां से आपका रेट ऑफ interest आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां पर दिया हुआ find the rate of simple interest per annum. A man borrowed rupees दस हजार सिंपल interest, दो साल के बाद उसने तीन हजार दिया, पांच साल के अंत में उसने ढाई हजार दिया, सात साल के अंत में उसने six thousand seven hundred twenty दिया और पूरा का पूरा अमाउंट क्लियर कर दिया। तो बताना है कि रेट ऑफ interest क्या होगा, ठीक। तो सिंपल है, प्रिंसिपल आपका कितना दिया हुआ है, प्रिंसिपल दिया हुआ है भाई दस हजार रुपए। अमाउंट आप खुद बताएंगे आप कि टोटल कितना पेमेंट किया। इन तीनों को जोड़ना होगा तो बीस यहां पर आ रहा है, ठीक है, सात प्लस पांच बारह हो गया, एक कैरी फॉरवर्ड, ठीक है, ये बन जाएगा आपका बारह, यानी कि टोटल हमने जो interest दिया सिंपल interest के हिसाब से दो हजार दो सौ बीस रुपया दे दिया। क्लियर। अब यहां से आपको समझना है कि ये दो हजार दो सौ बीस किसके बराबर है। सबसे पहली बात तो ये दो हजार दो सौ बीस है आपका साधारण ब्याज, जिसमें से आपको ये समझना होगा कि दो वर्षों तक आपने ब्याज लगाया दस हजार पर, तो दस हजार पर दो वर्षों का ब्याज लगेगा। प्लस इसके बाद आपने कितना पेमेंट कर दिया, आपने तीन हजार रुपए पेमेंट कर दिया। अगर तीन हजार रुपए पेमेंट कर दोगे तो अब सात हजार रुपए बचेगा। सात हजार रुपए जो है ये आपने पांच वर्ष के अंत में, इसके बाद आपने आगे का जो भी आपने पेमेंट किया पांच वर्ष के अंत में, तो आप खुद बताइए दो वर्ष से पांच वर्ष के बीच में तीन साल होते हैं, तो आपने यहां पर तीन वर्षों के लिए ये सात हजार पर ब्याज लगाया है, ठीक। प्लस अब देखिए यहां से सात हजार में से आपने ढाई हजार रुपए फिर से लौटा दिए, ढाई हजार रुपए आप लौटाओगे तो अब आपके पास बचेगा चार हजार पांच सौ रुपए। अब आपके पास यहां पर टाइम कितना बचा है उसको थोड़ा गौर से कैलकुलेट करिएगा, क्योंकि यहां से दो और तीन पांच वर्ष जा चुके हैं, पूरा का पूरा सात वर्षों के अंत में क्लियर हो रहा है, मतलब दो वर्षों के लिए यहां पर ब्याज लगेगा और ब्याज जो है वो आर बटा हंड्रेड होता है, ठीक। तो एक लाइन में आपको बस इतना ही लिखना है, ठीक। इसके बाद आप इसको कैलकुलेट करेंगे, दो जीरो दो जीरो दो जीरो इस सौ से कट जाएंगे, ठीक। ये कितना है भाई, दो सौ है, ये दो सौ दस है, यानी चार सौ दस, और वहां से नब्बे आ रहा है, तो चार सौ दस और नब्बे करोगे तो पांच सौ आर बराबर है दो हजार दो सौ बीस के, एक जीरो इससे कट जाएगा। और ये पचास है, पचास का मतलब होता है भाई कि यहां से रेट ऑफ interest जो है वो अगर मैं इसको पच्चीस से काटूं तो यहाँ दो से का, काटूं तो पच्चीस यहाँ पे एक सौ ग्यारह यहाँ पे आएगा। एक सौ ग्यारह डिवाइडेड बाय पच्चीस है, मतलब उत्तर यहाँ पर जो वैल्यू आएगा चार से कट जाएगा सौ बार, ग्यारह का रिमाइंडर आ रहा है पच्चीस, यानी कि चार सही ग्यारह बटे पच्चीस प्रतिशत ए जो है सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं कि इस तरीके की सवाल में जब किस्तों के ऊपर सवाल में जब रेट ऑफ interest पूछा, पूछा जाए तो आपको कैसे सॉल्व करना है यह आपको समझ में आने लगा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से एक सवाल और लिया हुआ है, रेट ऑफ interest आपको निकालना है। बताइए भाई अब कि इसका उत्तर क्या आएगा, ठीक है। तो अब इस सवाल को मैं उम्मीद करता हूं कि आपसे सॉल्व हो जाएगा मेरे सॉल्व करने के पहले। देखिए समझिए यहां पर दिया क्या हुआ है, mobile is sold for this much cash और this much cash down payment Together with this much to be paid after one month. अब देखिए यहां से एक महीने की कहानी चालू हो रही है, तो एक मंथ वाले में रेट ऑफ interest कैसे निकालना है ये आपको समझना होगा। देखिए टाइम जब भी हम लिखते हैं तो टाइम आपको ईयरली लिखना होता है। तो एक महीना यदि मैं कहूं, टाइम यदि एक मंथ मैं कहूं, तो एक मंथ का मतलब क्या होता है, एक मंथ डिवाइडेड बाय बारह करोगे तो इतना साल हो जाएगा, ठीक। तो एक महीने का मतलब होता है एक बटा बारह वर्ष। तो आपको बस ये चीज ध्यान रखना है कि एक महीने के ऊपर जब सवाल बन गया तो वहां पर एक बटे बारह वर्ष आपको लिखना होता है टाइम की जगह पर। बस इस चीज का आपको खास ध्यान रखना है। बाकी चीजें एज इट इज रहेगी। यहां पर कैश डाउन पेमेंट आपको जो करना था वो इतने का करना था, या फिर आप क्या कर सकते हैं कि आप इतने का कैश और एक महीने के बाद इतना पेमेंट कर सकते हैं। मतलब प्रिंसिपल अमाउंट आपका कितना है, फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपया, और जो अमाउंट आप टोटल दे रहे हो वो दो हजार रुपए नकद, यानी कि नकद भुगतान है ये, उस अग्रिम भुगतान यानी कि अभी के अभी आप उतना रुपया दे रहे हैं दो हजार रुपए। और इसके एक महीने के बाद क्योंकि आपने पैसे रिमेनिंग जो वैल्यू है यानी दो हजार चार सौ रुपए आपने अपने हाथ पे रखा, तो बाकी जो वैल्यूज है उस पर आपका जो है चालीस रुपए एक्स्ट्रा आपको देना पड़ रहा है, यानी अमाउंट जो आप पे कर रहे हैं वो दो हजार प्लस दो हजार चार सौ चालीस है, जो कि है चार हजार चार सौ चालीस रुपया। मतलब साधारण ब्याज जो आपने दिया वो चालीस रुपए का दिया। अब सिंपल सी बात है कि ये जो चालीस रुपए है वो साधारण ब्याज है, साधारण ब्याज है, और साधारण ब्याज होता है principal into rate into time बटा सौ। तो आप खुद बताइए यहां पर प्रिंसिपल क्या है, रेट क्या है, टाइम क्या है। देखिए चालीस साल, सॉरी चालीस रुपए आपका ब्याज हो गया, साथ में आपको एक महीने के लिए, एक महीने के बाद आप दे रहे हैं, मतलब टाइम आपका हो जाएगा एक, एक बटा बारह साल, ठीक है। अगर आप दो हजार रुपए पेमेंट कर देते हैं, जैसे ही आप इसमें से दो हजार रुपए पेमेंट कर लेते हैं तो आपके पास जो बकाया राशि होगी चार हजार चार सौ में से दो हजार आप पेमेंट कर देते हैं तो दो हजार चार सौ रुपया आपकी बकाया राशि होगी। ये, ये स्टेप समझ में आया? मैं कह रहा हूं कि अगर दो हजार रुपए आपने कैश डाउन पेमेंट कर दिया, आपका फोन जो था वो इतने का था, तो ब्याज हमेशा बकाया राशि पे लगती है, यानी आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे लगती है। ये मैंने आपको शुरुआती तौर पे बता के रखा हुआ है। तो आउटस्टैंडिंग अमाउंट अब है दो हजार चार सौ रुपया। रेट आपको निकालने को कहा गया तो आर बटा सौ लिख लेते हैं। टाइम जो है वो एक बटा बारह होगा क्योंकि इतने महीने लग रहे हैं। क्लियर? अब देखिए यहां से कैलकुलेशन बहुत आसान है। ये बारह सौ है, बारह सौ इसको दो बार काटेगा, दो इसको बीस बार काट देगा, यानी रेट ऑफ interest जो है वो ट्वेंटी परसेंटेज। अब देखिए ये महीने वाला जो सवाल है इसके ऊपर भी मैं एक दो सवाल और आपको करा लेता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि अलग-अलग महीने में जब इंस्टॉलमेंट पेमेंट हो रहा है तो ये एक बटे बारह हमारा टाइम हो जाता है, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि एक साल जो होता है उसमें बारह महीने होते हैं, तो एक महीने में एक बटे बारह वर्ष हो जाएंगे, ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिए, यहां दिया हुआ है, a mobile can be purchased on cash payment of fifteen hundred but the same mobile can also be purchased on cash down payment of three fifty, rest can be paid on three monthly installment of four hundred.
For the next three months find the rate of simple interest. तो देखिए एक मोबाइल जो है वो या तो आप इसको पंद्रह सौ रुपए नगद खरीद सकते हैं या फिर अथवा वही मोबाइल को आप अग्रिम भुगतान करेंगे, यानी कि कैश पेमेंट उसी वक्त आप साढ़े तीन सौ रुपए दे दीजिए और उसके साथ में प्रति माह आपको चार सौ रुपए तीन बार ऐसा करना है, यानी चार सौ, चार सौ, चार सौ करके आपको तीन बार उसमें इंस्टॉलमेंट भी पेना, पेमेंट करना होगा। तो साधारण ब्याज की किस्त क्या है आपको यहाँ पर, यानी कि दर क्या है आपको ज्ञात करनी है। तो सिंपल सी बात है, मैं आपको बहुत धीरे से इसको समझाता हूँ, ठीक है। मतलब देखिए हमारा जो प्रिंसिपल है, यदि आपके पास पंद्रह सौ रुपया है तो आपको मोबाइल फोन अभी के अभी मिल जाएगा, लेकिन अगर आपके पास पंद्रह सौ रुपया नहीं है तो आप क्या करते हैं, भाई मेरे पास साढ़े तीन सौ रुपया है तो मैं साढ़े तीन सौ रुपया अभी दे देता हूँ। उसके बाद आप चार सौ, चार सौ, चार सौ करके तीन किस्त दे रहे हैं, मतलब टोटल आपने जो अमाउंट पे किया इस केस में, सेकंड वाले केस में, वो कितना पे किया? देखिए भाई आपने तीन सौ पचास रुपए तो शुरुआती तौर पे दे दिया नकद, इसके बाद चार सौ एक महीने के बाद, चार सौ एक महीने के बाद, चार सौ तीसरे महीने के बाद, मतलब कि टोटल अगर देखा जाए तो ये आपका पचास यहाँ पे और ये आपका बारह सौ और तीन सौ यानी पंद्रह सौ पचास रुपए आप दे रहे हो। मतलब आपने एक्चुअली पचास रुपए ज्यादा दे दिया तीन महीने में, तो आपका जो साधारण ब्याज लगा वो कितना लगा, वो लगा पचास रुपए का। यहां तक सारी बातें समझ में आ गई। अब देखिए ये जो पचास रुपए एक्स्ट्रा लगा वो क्यों लगा, उसको थोड़ा सा आप समझिए, इसके पीछे की कहानी, ठीक है। मैं एक बार और अच्छे से डेप्थ में आपको समझा देता हूं क्योंकि मंथली वाला है, थोड़ा सा आपको समझना होगा। देखिए पंद्रह सौ रुपए थे, इसमें से आपने तीन सौ पचास दे दिया। पंद्रह सौ रुपए में से यदि मैं तीन सौ पचास दे दूं, जैसे ही मैं तीन सौ पचास दे दूं तो अब जो बकाया राशि है, ब्याज हमेशा बकाया राशि पे लगता है, इस चीज को आपको समझना होगा, इसको अच्छे से नोट बना के रखिए। इसमें से जैसे ही तीन सौ पचास गया तो ग्यारह सौ पचास रुपए हमारा आउटस्टैंडिंग अमाउंट बन गया, यानी बकाया राशि बन गया। तो ग्यारह सौ पचास रुपया पे आप एक मंथ का ब्याज देंगे और एक मंथ के एंड पे आप चार सौ रुपया पेमेंट कर देंगे। चार सौ रुपया जैसे आप पेमेंट कर दोगे तो अब दूसरे मंथ के शुरुआत के लिए, दूसरे मंथ के शुरुआत के लिए आपके पास सात सौ पचास रुपए बचेंगे। एक महीना गुजरा, एक महीने के बाद आपने फिर से चार सौ रुपया पेमेंट कर दिया और जैसे ही आप चार सौ रुपया पेमेंट किए दो मंथ के एंड पे, तो अब तीसरे मंथ के लिए जो आपका बकाया राशि यानी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो तीन सौ पचास रुपए होगा। इसमें आपका एक महीने का ब्याज लगेगा। तो ये सारी चीजें आपको एग्जाम में लिखना नहीं है क्योंकि आपको डिटेल में चीज, सारी चीजें समझानी है, तो मैंने ये चीज लिखी है। लेकिन आप एग्जाम में बस इतना ही लिखेंगे कि आपका ब्याज है पचास रुपया, ये ब्याज होता है principal into rate into time बटा सौ। अब इसमें ग्यारह सौ पचास पर एक महीने का ब्याज, सात सौ पचास पर एक महीने का ब्याज, तीन सौ पचास पर एक महीने का ब्याज, मतलब ग्यारह सौ पचास पे, ठीक है, आर बटे सौ और एक बटे बारह, यही होगा आपका एक महीने का ब्याज, क्योंकि प्रिंसिपल रेट इंटू टाइम होता है। अगले वाले सात सौ पचास पे फिर से एक महीने का ब्याज लगेगा क्योंकि एक महीने के लिए ये प्रिंसिपल है, तो यहां आर बटा सौ इंटू एक बटे बारह, ऐसा लिख सकते हैं। और आखिर वाला जो 350 है, साढ़े तीन सौ रुपया, इसमें आर बटा सौ रेट हो गया इंटू एक बटे बारह। ये वाला स्टेप भी मैंने आपको केवल और केवल एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा है, लेकिन सॉल्व ऐसे नहीं करना है हमें, ठीक। आपको कैसे सॉल्व करना है भाई, यहाँ पर आर बटे सौ और एक बटे बारह, आर बटे सौ एक बटे बारह, आर बटे सौ एक बटे बारह, सब में सेम है। मतलब आपको 1150 पे एक महीने का ब्याज और 750 पे एक महीने का ब्याज और 350 पे एक महीने का ब्याज ही तो लगाना है। तो हम क्या करेंगे, ये एक महीने के ब्याज को कॉमन निकाल लेंगे तीनों में। तीनों में कॉमन निकाल के ऐसा डायरेक्टली करेंगे 1150 प्लस 750 प्लस 350, इस पर आपको एक महीने का ब्याज लगाना है, यानी आर बटे सौ इंटू एक बटे बारह, ये आपका हो जाएगा। अब यहां से रेट ऑफ interest आप निकालिए, फटाफट आपका कैलकुलेशन इससे निकल जाएगा, ठीक। 750 350 को जोड़ लेते हैं, तो 50 यहां भेजोगे, 800 जब 1100 आ रहा है, मतलब 2250 रुपया, ये आपका हो गया टोटल वैल्यू, ठीक। अब यहां से आर बटे सौ एक्स्ट्रा, आर बटे हंड्रेड और यहाँ पे वन बाई ट्वेल्व आ रहा है, ठीक। अब इसको कैलकुलेट करिए, बताइए कितना आएगा। अगर मैं इसे सॉल्व करूं, एक जीरो इस जीरो से कट जाएगा, पांच से काटोगे तो यहाँ पैंतालीस, तीन से काटोगे यहाँ पर पंद्रह, इसको काटोगे तो चार, पांच से काटोगे तो यहाँ पे तीन, इसको काटोगे तो बीस, मतलब रेट ऑफ interest टोटल जो आ रहा है वो बीस इंटू चार ऊपर जाएगा तो अस्सी आ जाएगा, और बटे में ये तीन आ जाएगा, मतलब छब्बीस, दो सही, छब्बीस सही दो बटा तीन प्रतिशत, ठीक, ये आपका रेट ऑफ interest हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ चीजें मैंने यहाँ एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखी है, ये सारी चीजें आपको एग्जाम में नहीं करना है, ये सारी चीजें आप माइंड में जितने तेजी से सॉल्व कर सकते हैं उतने ही जल्दी आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस शीट जो आएगा उसमें भी मैं आपको इस तरीके के सवाल दूंगा ताकि आपसे अच्छे से समझ में आए कि, और प्रैक्टिस भी आपका हो कि इस तरीके का सवाल कैसे सॉल्व होता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, यहां पर दिया हुआ है कि अट्ठारह बारह हजार आठ सौ रुपए is payable after three years, if it is to be paid in three installment each year, first installment is half of the second, one third of the third, then find the second installment and if the rate of interest is 10%. अब देखिए यहां पर आपको तीन बराबर बराबर इंस्टॉलमेंट की बात नहीं हो रही है, यहां पे बारह हजार आठ सौ रुपया जो है वो तीन साल के बाद दे, देनी है, यानी दे राशि आपको दी हुई है। कह रहा है यदि तीन किस्तों में चुकाना है और साथ में दिया हुआ है पहला किस्त जो है वो दूसरे किस्त का आधा है और तीसरे किस्त का एक तिहाई है, और दूसरे किस्त कितनी होगी आपको ज्ञात करना है कि ताकि जो टोटल है वो आपका यहाँ पर वैल्यू आपका दस प्रतिशत का हो। तो देखिए थोड़ा सा रेशियो का कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगेगा कि पहला किस्त यदि ए मान लूं तो पहला किस्त जो है दूसरे किस्त का आधा है और तीसरे किस्त का जो है यानी तीसरा किस्त यदि सी है तीसरे किस्त का एक तिहाई है। तो रेशियो जो बन रहा है वो one is to two is to three का बन रहा है। या मैं कहूं कि पहला इंस्टॉलमेंट सौ रुपए है तो दूसरा वाला दो सौ रुपए बनेगा, तीसरा वाला तीन सौ रुपए बनेगा, ऐसा लिख सकते हैं। और ये एक साल के एंड में, दूसरे साल के एंड में, तीसरे साल के एंड में इस तरीके से हमको देना है।
मतलब देखिए कि हमें यहां पर तीन किस्त देना तो है, लेकिन पहला किस्त सौ रुपया का है जो कि एक साल के एंड में चुकेगा, दूसरा किस्त जो है वो दूसरे साल के एंड में चुकेगा दो सौ रुपया, और तीसरा किस्त जो है वो तीसरे साल के एंड में चुकेगा जो कि है तीन सौ रुपया। यहां तक समझ में आ गई बातें। देय राशि जो है वो बारह हजार आठ सौ रुपए है जो कि पेबल आफ्टर थ्री इयर्स है, तीन वर्षों के अंत में इसको हमें देना है। अब यहां पर सिंपल तरीका वही है जो हम फॉलो करते आ रहे थे, यानी कि ये जो आखिर वाला तीन सौ है वो चाहे आप किस्तों में दे या तीन वर्ष के अंत में दे, बात कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपने इसको तीन वर्ष के अंत में चुकाया और टर्म भी आपका तीन इयर्स का है, मतलब इस तीन सौ को तीन सौ रुपए ही आपको देना होगा। ये वाला जो दो सौ है इसमें आप दस परसेंट देने से बच गए क्योंकि आपने दूसरे वर्ष के अंत में ही चुका दिया, और रिमेनिंग जो है आपका दस परसेंट एक्स्ट्रा लगेगा। यहां पे दस परसेंट एक्स्ट्रा लगने का मतलब यहां पर आपको दो सौ बीस रुपए देना होगा। ये वाला जो सौ रुपया है जो आपने पहले साल के अंत में ही चुका दिया, क्योंकि दस परसेंट ब्याज की दर है, तो एक बार दस परसेंट यहाँ पे, एक बार दस परसेंट यहाँ पे, यानी बीस परसेंट देने से आप बच गए यहाँ पर साधारण ब्याज। मतलब इसके जगह पे अगर यहां पर आप पे करोगे तो बीस परसेंट एक्स्ट्रा पे करना होगा, और बीस परसेंट एक्स्ट्रा का मतलब कितना, तो एक सौ बीस रुपया। तीनों को यदि जोड़ देते हैं तो जीरो, यहां पर इसको जोड़ोगे तो चार, इसको जोड़ोगे तो छह, मतलब छह सौ चालीस हो गया, ठीक, सिक्स फोर्टी। अब देखिए छह सौ चालीस का मान दिया हुआ है सवाल में, छह सौ चालीस का मान दिया हुआ है सवाल में, कितना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, मतलब बारह हजार आठ सौ, यानी इसमें बीस गुणे हो रहा है। अब सवाल बस सिंपल सा इतना ही आपसे पूछ रहा था कि दूसरी किस्त बताइए कितनी है, तो दूसरी किस्त दो सौ की है। अगर इसमें बीस गुना हो रहा है तो इसमें भी बीस गुना होगा, और बीस मल्टीप्लाई करने पर यहां पर चार हजार रुपए जो है हमारी किस्त बन जाएगी दूसरी वाली, ठीक है। सेकेंड इंस्टॉलमेंट हमें निकालना था, दूसरी किस्त निकालनी थी, तो चार हजार रुपए जो है ए इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं कि ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक। चलिए अब यहां से मैं आपको ले चलता हूं कंपाउंड interest के इंस्टॉलमेंट में। तो जैसे कि हमने सिंपल interest के ऊपर इंस्टॉलमेंट देखा, वैसे ही आपका चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि कंपाउंड interest का इंस्टॉलमेंट भी चलता है। तो पहले मैं आपको यहां पर डायरेक्ट फॉर्मूला बताता हूं, आसान है फॉर्मूला याद रखना। फॉर्मूला बना कैसे वो भी मैं आपको बता दूंगा, और उसके बाद फिर मैं आपको बिना फॉर्मूले के डायरेक्ट ट्रिक के जरिए कैसे इसको सॉल्व करना है ये मैं आपको बताऊंगा। और आप इसको नोट करके रखिए कि ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि शुरुआती तौर पे मैंने आपको बताया कि अगर दस शिफ्ट में पेपर हो रहा है तो एक से दो शिफ्ट में आपको जो है कंपाउंड interest के इंस्टॉलमेंट के ऊपर सवाल देखने को मिल सकता है। सिंपल interest के ऊपर सवाल आने काफी दिनों से बंद हो गया, लेकिन जरूरी नहीं कि ऐसा हम छोड़ दें उसको कि नहीं आएगा सवाल, आपको पढ़ना है, जरूरी है, ठीक है, क्योंकि अगर पिछले पांच वर्ष में अगर कभी ना कभी आया है तो यहां पर आने के चांस रखता है। और ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो कंपाउंड interest का, क्योंकि लेटेस्ट पैटर्न जो आपके SSC में पेपर आ रहे हैं उसमें से एक दो शिफ्ट में आपके इंस्टॉलमेंट का सवाल कंपाउंड interest से बनता है।
चलिए तो स्टार्ट करते हैं। यहां पर अब इंस्टॉलमेंट में बताऊंगा कंपाउंड interest का, ठीक। अब सिंपल से एक फॉर्मूले ही मैं आपको बता देता हूं इसका कि कैसे है, उसके बाद फिर विदाउट फॉर्मूले कैसे इसको सॉल्व करना है, सारी चीज मैं आपको बताऊंगा। देखिए मान लीजिए कि ये प्रिंसिपल पी है, ठीक। आपने इसका उधार लिया तीन वर्षों के लिए, तीन वर्षों के लिए आपने लिया, रेट ऑफ interest आपका आर है, यानी कि ये आपका एन है, वार्षिक किस्त आप इसमें दे रहे हैं, ठीक है ना, वार्षिक के हिसाब से आप यहां पर इसको पे कर रहे हैं। तो तीन वर्षों के बाद यहां पर जो आपका अमाउंट बनेगा वो अमाउंट हो जाएगा principal into one plus R बटे सौ, ठीक है, होल टू the power N. ये आपका हो जाएगा फॉर्मूला। लेकिन अगर मैं तीन वर्षों की बात कर रहा हूं तो यहां पर तीन बन जाएगा फॉर्मूले, क्योंकि ये तीन वर्षों के अमाउंट है, मतलब ये आपका देय राशि होता है, ठीक है। इतनी ये ये बात ये, ये बात तो हमें पता ही है। अब देखिए एक वर्ष के अंत में सपोज करिए कि मैंने एक्स रुपया का इंस्टॉलमेंट दिया, दूसरे वर्ष के अंत में मैंने फिर से एक्स रुपया का इंस्टॉलमेंट दिया, और तीसरे वर्ष के अंत में मैंने यहां पर एक्स, एक्स का इंस्टॉलमेंट दिया और मैंने इसको पेमेंट कर दिया। यही हो रहा है अभी तक। तो यहां पर आपको समझना होगा कि अब जो ब्याज लगती है वो यहां पर अब चक्रवृद्धि ब्याज लगती है, मतलब ये वाला जो x है ये x तो x का x ही रहेगा, लेकिन ये वाला जो x है यहां पर आप इस x में एक वर्ष का ब्याज देने से बच गए, मतलब यहां पर आप x into one plus R बटे हंड्रेड जो है इतना वैल्यू आपको देना था, जिससे आप यहां पर x से ही बच गए, x देकर ही बच गए दूसरे वर्ष के अंत में। ये वाला जो ब्याज है इसमें अब दो वर्षों का ब्याज लगेगा, और दो वर्षों का ब्याज का मतलब यहां पर जो ब्याज लगेगा वो लगेगा x into one plus R बटे सौ का होल स्क्वायर। अब आपको यह समझना होगा कि जो अमाउंट यहां पर ये है वही अमाउंट यहां पर इन तीनों का सम है, क्योंकि इसी को हम किस्तों में पेमेंट कर रहे हैं, और ये वाला अमाउंट जो टोटल निकल के आया वो इसके बराबर होगा। तो कहने का मतलब क्या कि यहां पर जो अमाउंट निकला तीन, तीन वर्षों की हम बात कर रहे हैं, जब n इक्वल टू थ्री है, इस केस में हम देख रहे हैं कि principal into one plus R बटा सौ होल के पावर जब तीन है, ये बराबर है किसके, तो ये बराबर है x into one plus R बटे सौ के होल स्क्वायर के plus x into one plus R बटे हंड्रेड के होल पावर वन प्लस एक्स के बराबर है। इसी के तो बराबर है ना, तीनों को आपको जोड़ देना है। देखिए ये तीनों जो है ये आपके देय राशि के बराबर होती है, और ये जो देय राशि है वो इसके बराबर हो जाएगी, क्योंकि ये देय, देय राशि है। अमाउंट ड्यू ये भी है और टोटल अमाउंट ड्यू ये, ये भी है, क्योंकि आप इसी चीज को किस्तों में एक्स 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 के किस्त में आप इसको पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला कुछ इस तरीके से दिखता है, आपका जो फॉर्मूला है वो इस तरीके से दिखेगा। आप इसको नोट बना के रखिए, आपके जो फॉर्मूला है वो ऐसा रहता है, प्रिंसिपल बराबर हो जाता है एक्स, यदि मैं इसको नीचे लेकर आऊं तो वन प्लस आर बटा सौ हो जाएगा पहला, ठीक, प्लस यहां से आ जाएगा x divided by one plus R बटा सौ, और क्योंकि यहां पर अब दो बार था तो यहां पर दो बार कट गया, एक बार बचा था। अब यहां पर ये वन प्लस आर बटा सौ एक बार है तो ये दो बार बचेगा। अगर यहां पर कुछ भी नहीं है तो यहां पर वन प्लस आर बाय सौ का होल के पावर तीन बचेगा, ठीक। तो फॉर्मूला जो है वो चेंज होता है डिपेंडिंग अपॉन कि हमारा एन का वैल्यू क्या है, एन के ऊपर हमारा फॉर्मूला चेंज होता है। इसको आप नोट बना के रखिए, ठीक है। समझ में आया फॉर्मूला कैसे बनता है।
अब मैं आपको फॉर्मूला लिखा लेता हूं। पहला सवाल मैं आपको फॉर्मूले के जरिए भी बताऊंगा और ट्रिक के जरिए भी बताऊंगा, और उसके बाद जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको दिखाऊंगा यहां पर वो सारे मैं आपको ट्रिक के जरिए करेंगे, कोई भी फॉर्मूला आपको याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक। चलिए अब यहां से आप फॉर्मूले नोट करके रख लीजिए कि अगर आपने पी अमाउंट का उधार लिया, पी जो है आपने उधार लिया, उधार ली गई राशि, ठीक है, यानी कि हमने जो प्रिंसिपल है, ये प्रिंसिपल अमाउंट है, ठीक, प्रिंसिपल अमाउंट ये हो गया। इसके साथ में हमने रेट ऑफ interest जो R percentage rate of interest हमारा पर टर्म का है और नंबर ऑफ टर्म्स हमारा एन है, ठीक है, इस एन के ऊपर डिपेंड करता है। साथ में अगर एक्स जो है हमारा इंस्टॉलमेंट है, ये एक्स जो है हमारा इंस्टॉलमेंट है, इंस्टॉलमेंट हम दे रहे हैं, तो यहां पे कंपाउंड interest के हिसाब से हम बात कर रहे हैं, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज के हिसाब से हम बात कर रहे हैं, ठीक। तो ये आपका किस्त है, ये क्या है, किस्त है, ठीक, किस्त है ये हमारा। तो यहां से आपको समझना होगा कि यदि हमारा n इक्वल टू वन होता है, n जब इक्वल टू वन होता है तो हमारा फॉर्मूला हो जाता है principal is equal to x divided by one plus r बटे सौ। हमारा फॉर्मूला इतना ही रहेगा जब n इक्वल टू वन हो। लेकिन जब n इक्वल टू टू हो जाता है, n इक्वल टू टू होने पर फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, principal into x divided by one plus r बटा सौ, ठीक है, plus x divided by one plus r बटा सौ का होल स्क्वायर। ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा जब n इक्वल टू टू होगा। जब n इक्वल टू थ्री होता है तो फॉर्मूला क्या बन जाता है, n इक्वल टू थ्री होने पर फॉर्मूला ये बन जाता है, n जब थ्री है तो फॉर्मूला ये बन जाएगा, ठीक। तो मैंने आपको सारी चीजें बता दी यहां पर कि n इक्वल टू थ्री होने पर क्या फॉर्मूला होगा, n इक्वल टू वन होने पर क्या फॉर्मूला होगा, ठीक है, n इक्वल टू थ्री होने पर क्या फॉर्मूला होगा। तो ये सारी चीजें जो है, n क्या है, ये सारी बातें मैं अब यहां रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि ये, ये सारी चीजें हम पहले कंपाउंड interest के दोनों वीडियो में बात कर चुके हैं, ठीक है ना। जब आर होता है, ये आर होता है आपका rate of interest per annum, और टाइम जो होता है ये आपका टाइम होता है ईयर्स में, और आर जो होता है ये आर के बराबर हो जाएगा, एन जो होता है ये टी के बराबर होगा जब हम एनुअली कैलकुलेट कर रहे हैं। ये कब होता है, जब एनुअली कैलकुलेशन हो रहा है, ठीक है। और आर जो होता है ये आर बाई टू के बराबर हो जाता है और एन जो होता है ये टू टी के बराबर हो जाता है। ये कब, जब हम अर्धवार्षिक रूप से संयोजित करते हैं, यानी हाफ ईयरली, हाफ ईयरली के तरीके से हम जब कैलकुलेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर कैलकुलेशन में एन और आर जो है इस तरीके से चेंज हो जाता है। तो ये सारी बातें मैंने आपको कवर करके रखा हुआ है। हाफ ईयरली, फाइव मंथली भी हमने देखा है, एट मंथली भी हमने देखा है, सारी चीजें हमने कंपाउंड interest के दोनों वीडियोस में कवर करके रखा हुआ है डिटेल में। तो इसको मैं अभी रिपीट नहीं कर रहा हूं कि एन क्या है, आर क्या है, ठीक। तो हमें बस ध्यान ये रखना है कि एन जब वन होगा तो फॉर्मूला इतना ही रहेगा, एन जब टू होगा तो फॉर्मूला बन जाएगा पी, यहां पर दो टर्म आ जाएंगे। एन जब थ्री होगा तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, तो फॉर्मूला बन जाएगा यहां पर तीन टर्म आ जाएंगे। तो इस फॉर्मूले को आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तीनों फॉर्मूले, ये एक फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया और ये दोनों फॉर्मूले को भी आपने नोट डाउन कर लिया होगा। चार बार अगर आ गया तो चार टर्म हो जाएंगे जिसका फॉर्मूला आप बना सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गई बातें। अब एक क्वेश्चन मैं आपको यहां पर लेकर चलता हूं कंपाउंड interest के सवाल में, और इस सवाल के बाद इस सवाल को देख लेते हैं। इस सवाल को देखने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसको विदाउट फॉर्मूले ट्रिक के जरिए कैसे करना है। तो देखिए पहले समझ लेते हैं। यहां पर दिया हुआ है a man borrowed this much to be paid back with compound interest at, at the rate of 4% per annum at the end of 2 years in yearly installment, how much is each installment। तो देखिए एक आदमी ने दो वार्षिक किस्तों में दो साल के अंत में 4% ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में इतने रुपए का भुगतान करने के लिए उधार लेता है। मतलब, मतलब ये जो है इतना रुपए आपका उधार है, साथ में आपको बोला गया है कि प्रत्येक किस्त कितनी होगी। तो ये उधार ली गई राशि है, इसको आपको नोट करना होगा, ये उधार ली गई राशि है। तो देखिए प्रिंसिपल बराबर हो जाता है x divided by one plus R बटा सौ, ठीक, plus x divided by one plus R बटे सौ का होल स्क्वायर, क्योंकि यहां पर आपका जो है एन टू है, दो वर्षों की बात हो रही है और वार्षिक तरीके से हम इसका भुगतान कर रहे हैं, तो यहां पर आपका जो है कैलकुलेशन ईयरली होगा, ठीक है। अब देखिए यहां से आपको समझना है कंपाउंड interest के हिसाब से प्रिंसिपल आपका इतना है, तो प्रिंसिपल इसके जगह पे मैं कितना लिख दूंगा, two four two five five zero, ठीक है। ये हमारा हो गया ब्याज जो उधार ली गई थी। रेट जो है चार परसेंटेज है, तो इसके जगह पे मुझे चार लिखना होगा, और ये वाला जो रेट है इसके जगह पे भी मुझे चार लिखना होगा, बस इतना ही करना है। इसको कैलकुलेशन कर सकते हैं आप लोग, एक बार मैं कैलकुलेशन करके भी दिखा देता हूं और उसके बाद मैं आपको विदाउट फॉर्मूले बताऊंगा कि बिना फॉर्मूले के हमें कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए एक बटा पच्चीस हो जाएगा ना, ये भी एक बटा पच्चीस हो जाएगा, मतलब वैल्यू जो है वो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, एक्स डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा twenty six divided by twenty five, correct, plus ये हो जाएगा x divided by twenty six divided by twenty five का होल स्क्वायर, करेक्ट। यदि इसको सॉल्व करते हैं तो एक्चुअली यहां पर 25 ऊपर आ जाएगा ना, 25 एक्स डिवाइडेड बाय 26 आ जाएगा, प्लस यहां से ऊपर आएगा तो 25 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 26 का स्क्वायर आ जाएगा एक्स से, मतलब एलसीएम यहां पर 26 का स्क्वायर एलसीएम बन जाएगा, मतलब 676 नीचे आ जाएगा। 26 यहां पर एक बार जाएगा क्योंकि 26 एक ही बार था यहां पर, तो ये 26 ऊपर जाएगा तो 650 प्लस यहां पर 25 का स्क्वायर है तो 625 आ जाएगा। ये x के बराबर है। जब मैं इन दोनों को जोड़ लूं तो वैल्यू यहां पर आ जाएगा बारह सौ, बारह सौ, अ, पचहत्तर x divided by six seventy six. अब देखिए ये पूरा का पूरा जो है वो इसके मान के बराबर है, इस पूरे के मान के बराबर है, ठीक। अगर ये पूरा का पूरा इस मान के बराबर है, मतलब मैं इस चीज को अब हटा के लिख सकता हूं कि ये जो है वैल्यू इसके बराबर है, यानी कि ये one two seven five x divided by six seventy six इसके बराबर है। क्या अब हम यहां से एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं?
ठीक, बताइए भाई एक्स का वैल्यू क्या आएगा। अब सिंपल सी बात है कि ये इसका दुगना है, इसका दुगना है, ये दो, दो गुना हो रहा है, तो x का मान हो जाएगा, यहां से इसको दो से मल्टीप्लाई करना होगा 676 से, तो बावन आएगा एक, फिर 12 और एक कैरी फॉरवर्ड है तो 13 बन जाएगा, ठीक है। 1352 जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक। तो फॉर्मूले से आपको इस तरीके से सॉल्व करना है, लेकिन आपको फॉर्मूला पसंद नहीं है और ट्रिक से ही सॉल्व करना है तो ज्यादा बेहतर तरीका ट्रिक ही है। मैं आपको ट्रिक के जरिए समझा देता हूं कि कभी भी आपको दो वर्ष आ गया, तीन वर्ष आ गया तो कैसे हमें इसको सॉल्व करना है, सारी चीजें हम यहां पर एक बार और डिस्कशन कर लेते हैं। आपको बस पता होना चाहिए कि ये जो चार प्रतिशत है, इस चार प्रतिशत का फ्रैक्शनल वैल्यू आपको पता होना चाहिए। इसका फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होगा, तो आपका जवाब होगा एक बटे पच्चीस, ठीक है। फोर परसेंट का मतलब होता है चार बटा सौ, यानी कि एक बटा पच्चीस होता है। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो होता है पहले वर्ष में, ये हो जाता है पच्चीस अनुपात छब्बीस, दूसरे ईयर में हो जाता है पच्चीस का स्क्वायर छब्बीस का स्क्वायर, दो वर्षों के बाद यह अनुपात हो जाता है। ये जो 26 का स्क्वायर है यही हमारा जो है इंस्टॉलमेंट होता है। ये जो 26 का स्क्वायर लास्ट में जो वैल्यू आया यही हमारा इंस्टॉलमेंट होता है। और क्योंकि ये बराबर यानी कि इक्वल इंस्टॉलमेंट वाला केस है तो हर जगह हमें 26 का स्क्वायर बनाना होगा। मतलब अगर मुझे इसे 26 का स्क्वायर बनाना है तो उसमें 26 मल्टीप्लाई करना होगा, तभी तो 26 का स्क्वायर होगा। और अगर एक साइड 26 मल्टीप्लाई होगा तो दूसरे साइड भी 26 मल्टीप्लाई करना होगा। मतलब ये आपका क्या होगा, ये आपका 650 बन जाएगा 26 मल्टीप्लाई करने पर, ये आपका 676 बनेगा। सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये आपका 25 का स्क्वायर है तो 625 होगा, और ये आपका है 676, ठीक, 676। अब आपको समझना है कि हमारे कैलकुलेशन में ये जो वैल्यू है ये आपका इंस्टॉलमेंट है, ये आपका क्या है, इंस्टॉलमेंट है, किस्त है, यानी ये आपका किस्त है, ठीक है। मैं सारी चीजें आपको बता रहा हूं इस पहले वाले क्वेश्चन में, अगले वाले क्वेश्चन में हम फटाफट कैलकुलेट करेंगे। अब देखिए यहां से आपका प्रिंसिपल यदि आप पूछे तो ये दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आया, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ रहा है, बारह सौ पचहत्तर रुपया। इसको जोड़ने पर जो वैल्यू आता है ये आपका उधार ली गई राशि होती है, मतलब ये आपका प्रिंसिपल होता है, ठीक। सवाल इसमें interest के ऊपर भी बनता है। interest के ऊपर कैसे बनता है तो वो मैं आपको बता देता हूं। इन दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल अमाउंट आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, वन थ्री फाइव टू, ये हमारा है टोटल अमाउंट, यानी ये आपका टोटल वैल्यू जो आप दे रहे हैं ये है, ठीक है। अब देखिए सवाल इसमें ब्याज के ऊपर जब बना तो क्या करना है, इन दोनों का अंतर ले लेना, मतलब इस पे और इसका जो अंतर है यही interest आप पे करेंगे इंस्टॉलमेंट के जरिए। तो यहां पर आपका जो वैल्यू है, यहां पर जो वैल्यू है, इन दोनों को जोड़कर जो वैल्यू आएगा वो यहां पर टोटल डिफरेंस देगा। और ये जो डिफरेंस है यही आपके interest के ऊपर सवाल आता है। मैं interest के ऊपर भी सवाल लूंगा एक एक करके, ठीक। अब मैं वापस आता हूं इस सवाल में, ठीक है। ये, ये चीजें कैलकुलेट हो गई। इसके बाद समझिए हमारा कैलकुलेशन बस सिंपल सा ही है, इतनी सारी चीजें मैंने आपको केवल इंफॉर्मेशन के तौर पे दिया। अब सवाल क्योंकि कुछ भी पूछा जा सकता है। अब देखिए हमको क्या निकालना है उसके ऊपर ध्यान देते हैं।
ये हमारा क्या है, ये हमारा प्रिंसिपल है। मतलब समझिए यहाँ पर one two seven five, one two seven five का वैल्यू सवाल में दिया हुआ है, ये प्रिंसिपल है 2550, मतलब ये दो गुना हो रहा है। तो हमारा जो किस्त है वो 676 है, ठीक है, प्रिंसिपल इतना है और प्रिंसिपल का दो गुना हो रहा है यहाँ पर पच्चीस सौ पच्चीस, पचास रुपया, और 676 हमारा किस्त है तो इसमें भी दो गुना करोगे तो तेरह सौ बावन रुपया जो है ये हमारा किस्त बन जाएगा, ठीक है, टोटल अमाउंट जो हम किस्त में दे रहे हैं एक एक किस्त में। क्लियर है? किस्त के ऊपर सवाल चक्रवृद्धि ब्याज के ऊपर आया तो कैसे सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल देखेंगे इसके बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है अगला सवाल जिसमें आपको कहा जा रहा है कि यहाँ पर सम जो है वो x was borrowed and paid back in two equal yearly installment each of this much, then if the rate of interest is 5% compounded annually what is the value of x। अब देखिए, या तो आप यहाँ पर फॉर्मूला लगाइए कि आपने क्या बोरो किया था, इतना बोरो किया था, तो यानी प्रिंसिपल आपको निकालने को कहा जा रहा है, और बोला गया है यहाँ पर उधार ली गई राशि एक्स है, इतने आपने वार्षिक किस्त दी है, तो किस्तों का वैल्यू आपको दिया हुआ है, और 5% यदि हम ब्याज की दर दे रहे हैं तो चक्रवृद्धि ब्याज जो है वो वार्षिक संयोजित भी है। आपको बताना है यहाँ पर एक्स का मान क्या होगा, मतलब आपको उधार ली गई राशि निकालनी है। तो देखिए अब यहाँ पर हम कोई फॉर्मूला वगैरह डिस्कस नहीं करेंगे, मैंने फॉर्मूला एक बार बता दिया तो आप फॉर्मूला लगा सकते हैं। पांच परसेंटेज का मतलब क्या होता है, तो आप सब जानते हैं एक बटा बीस होता है, यानी प्रिंसिपल और अमाउंट की यदि मैं बात करूं तो बीस अनुपात इक्कीस होगा पहले वर्ष का, और बीस का स्क्वायर अनुपात इक्कीस का स्क्वायर होगा दूसरे वर्ष का, क्योंकि यहां पर हम दो वर्षों की बात कर रहे हैं तो इंस्टॉलमेंट जो है साथ में लास्ट में जो वैल्यू आता है ये इंस्टॉलमेंट होता है, ठीक। और क्योंकि ये इक्वल इंस्टॉलमेंट वाला केस है तो यहां पर भी 21 का स्क्वायर करना होगा, कहने का मतलब यहां पर आपको 21 से मल्टीप्लाई करना होगा, क्योंकि अगर यहां 21 मल्टीप्लाई हुआ तो दूसरे में भी 21 का मल्टीप्लीकेशन जरूरी है, ठीक। अब यहां से समझिए कि इसका वैल्यू जो है ये आपका बन जाएगा 20 से मल्टीप्लाई करने पर 420, ये जो है ये आपका 441 हो गया, ठीक है, और ये जो वैल्यू है ये आपका 400 बन जाएगा, और ये जो वैल्यू है ये भी आपका बन जाएगा 441, ठीक। अब इसका वैल्यू सवाल में दिया हुआ है कि आपने बराबर बराबर दो जो किस्त दी है उसका वैल्यू आपको दिया हुआ है three five three five two eight zero, ठीक, ये आपको दिया हुआ है सवाल में। आपसे पूछ रहा है कि आपने जो उधार ली गई राशि है वो क्या है, मतलब आपसे प्रिंसिपल पूछ रहा है। तो प्रिंसिपल मैंने आपको बता के रखा, प्रिंसिपल क्या होता है, इन दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आएगा, किन दोनों को, इन दोनों को जोड़ने पर, यानी 820 जो है ये हमारा प्रिंसिपल हो जाएगा, 820 का वैल्यू आपको निकालना है। तो बताइए कितना आसान है, यदि आपको 441 का वैल्यू पता है तो 35280 डिवाइडेड बाय 441 जो है ये आपका हो जाएगा एक यूनिट का वैल्यू, और हमें यहाँ पर 820 यूनिट का वैल्यू निकालना है तो मैं इसमें 820 मल्टीप्लाई करूँ। यही आपको करना है जब भी आपको इस तरीके का सवाल आ गया, क्वेश्चन बन गया पेपर में, तो आपको यही करना है, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। यहां से यदि मैं इसको सॉल्व करूं, अगर ये 21 इंटू इक्कीस तोड़ के लिख लेते हैं, 21 इंटू 21 इस तरीके से तोड़ लेते हैं। 7 से काटने पर 3 आएगा, इसको 7 से काटोगे तो 5 जीरो चार जीरो आ रहा है। इसको भी सात से काटूंगा तो ये तीन बन जाएगा, इसको सात से काटने पर सेवन ट्वेंटी बनेगा। दो तीन और तीन जो है ये आपको, अ, नौ बन जाएगा, तो ये अस्सी बार काटेगा, तो अस्सी मल्टीप्लाइड बाय इतना करना है, तो दो जीरोस आ गए, सोलह आएगा यहाँ पर, सिक्सटी फोर प्लस एक करोगे तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा, ठीक है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड छह सौ रुपया। तो सी जो है ये हमारा जो है प्रिंसिपल बन जाएगा, उधार ली गई राशि इतनी है, ठीक। यदि आपको ये समझ में नहीं आया, फॉर्मूला ही लगाना चाहते हैं तो फॉर्मूला भाई आपका इस तरीके से बनेगा कि x बराबर आपका प्रिंसिपल है, x बराबर प्रिंसिपल है, हमने जो x माना था वो इंस्टॉलमेंट हुआ करता था, लेकिन यहां जब दिया हुआ है कि x की राशि है उधार ली गई तो x आपका प्रिंसिपल हो गया। पैंतीस हजार दो सौ अस्सी रुपया आपका इंस्टॉलमेंट है, डिवाइडेड बाय वन प्लस आपको करना होगा पांच बटा सौ, ये आपका एक बार, और दो वर्षों का है तो पैंतीस हजार दो सौ अस्सी डिवाइडेड बाय एक प्लस पांच बटा सौ का दो बार, तो दो का स्क्वायर करना पड़ेगा। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, एक्स का मान आ जाएगा, बट इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, हमारे पास ट्रिक है, आप ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ दिया हुआ है a man purchased a motor bike for a certain price and promise to pay back in three equal installment of rupees तेरह for rupees installment of thirteen thousand two hundred thirty rupees, ठीक है, at five percent per annum compounded annually. What is the cost price of the motor bike? तो एक व्यक्ति ने मोटरसाइकिल किसी किस निश्चित कीमत पर खरीदी और मोटरसाइकिल के मूल्य को इतने रुपए के दो समान वार्षिक किस्तों पर संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज के रूप से भुगतान कर दिया, करने का वादा करता है। तो मोटरसाइकिल का क्रय मूल्य क्या है ज्ञात करिए। मतलब एक बार फिर से पिछले सवाल के जैसा ही है, तो यदि आपको वैल्यूज याद है तो डायरेक्टली आप 441 बराबर इतना और 820 बराबर कितना आप निकाल सकते हैं, ठीक है। या फिर पूरा देखिए पांच परसेंटेज जो है वन बाय ट्वेंटी हो जाएगा। प्रिंसिपल और अमाउंट के रेशियो की बात करें तो बीस अनुपात इक्कीस और अगले बार बीस का स्क्वायर यानी चार सौ अनुपात फोर फोर्टी वन होता है, ठीक। ये आपका किस्त है, तो अगले साल पिछले साल में भी तो 441 होना था, मतलब इसमें 21 गुना करना होगा, इसमें 21 गुना करोगे तो 441 आएगा, और इसमें भी 21 गुना किया तो इसमें भी 21 गुना होगा, तो ये बन जाएगा आपका 420, 420, ठीक। मतलब टोटल जो वैल्यू है वो 820 है, और इसका वैल्यू आपको सवाल में दिया हुआ है कि इसका वैल्यू यानी 441 का वैल्यू, इंस्टॉलमेंट का वैल्यू जो 441 है, इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है 13230। तो डायरेक्टली तीन गुने हो रहा है, 30 गुने हो रहा है, 30 टाइम्स। तो अगर यहां पर इतना वैल्यू दिया हुआ है 820 आपका प्रिंसिपल है, यही आपका मूल होगा प्राइस बाइक का, इसमें भी 30 गुने करना होगा तो दो जीरोस के बाद यहां पर 3 है तो 6 बार 6 टाइम्स हो जाएगा ये, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फोर थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो two four six double zero यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है, a loan has to be return in two equal installments, yearly installment of four thousand, forty four thousand one hundred. If the rate of interest is 5% per annum compounded annually, then what is the total interest paid? देखिए पिछले सवाल के जैसे ही वैल्यूज है, पांच परसेंटेज आपको याद होना चाहिए, इसका वैल्यू होता है वन बाय ट्वेंटी, ठीक। मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो जो बनता है वो बीस अनुपात इक्कीस का होता है। अगले वर्ष ये चार सौ अनुपात फोर फोर्टी वन का हो जाता है, और क्योंकि इक्वल इंस्टॉलमेंट का केस है तो इसको भी फोर फोर्टी वन बनाना होगा। मतलब ये अगर 21 मल्टीप्लाई करोगे 441 तो इसमें दूसरे वाले में भी 21 मल्टीप्लाई करके इसको 420 बनाना होगा। अब देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा कि आपको यहां पर interest यानी कि आपने कुल कितना ब्याज का भुगतान किया ये आपको बताना है। मतलब देखिए आपने इसका वैल्यू बता दिया जो कि है four four one double zero, मतलब 100 गुने कर रहे हैं यहां पर। तो अब देखिए यहां पर और यहां पर आपने ब्याज दिया तो कितना दिया, इस वाले में आपने 41 रुपया का ब्याज दिया और इस वाले में टोटल जो आपने ब्याज दिया वो 21 रुपए का। अगर मैं दोनों को जोड़ दूं तो यहां पर 21 प्लस 41 हो जाएगा 62, और 62 का मान आपको बताना है। यदि बताइए 441 का मान 44,100 मतलब 100 गुने हो रहा है तो इसका मान भी कितना होगा, 100 गुने करने पर वैल्यू आ जाएगा कि नहीं, 6200 रुपया जो है ये हमारा ब्याज हो जाएगा। तो interest के ऊपर यदि सवाल आ गया तो इसका अंतर और इसका अंतर इन दोनों को जोड़ देना, क्योंकि आपका 420 प्लस 400 820 जो है ये आपका क्या हो जाता है, 820 आपका टोटल प्रिंसिपल होता है। 441 प्लस 441 दोनों जोड़ोगे तो अमाउंट आता है, और प्रिंसिपल और अमाउंट में जो डिफरेंस है वही आपका interest होता है। तो मैंने देखा पहले वाले में 21 का डिफरेंस, दूसरे वाले में 41 का डिफरेंस, दोनों को जोड़ोगे 62 आ रहा है। 62 का 100 गुना, क्योंकि यहाँ 100 गुने हो रहा है तो इसमें भी 100 गुने होगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल यहाँ दिया हुआ है, how much was the interest paid on the loan. फिर से आपको interest निकालना है यहाँ पे। अब इस बार दिया हुआ है कि a certain loan was return in two equal half yearly installments. तो देखिए दो बराबर बराबर आप अर्धवार्षिक किस्तों में किसी निश्चित राशि जिसका वैल्यू दिया हुआ है 6760 को दो एक समान अर्धवार्षिक किस्तों में लौटाया जाता है। यदि वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज चार प्रतिशत आठ प्रतिशत है तो ये आठ प्रतिशत जो है वार्षिक है, ठीक, और आप अर्धवार्षिक रूप से इसको लौटा रहे हैं तो इस, इस चीज का ध्यान रखना होगा। तो ऋण पर ब्याज जो है, ब्याज के रूप में कितनी राशि का भुगतान किया, तो हमको यहाँ interest पेड कितना बताना है। सबसे पहली बात, जब आप यहां पर बताइए कि रेट जो है वार्षिक रूप में आठ प्रतिशत है, तो हम जानते हैं कि जब अर्धवार्षिक रूप से कैलकुलेट हो रहा है तो रेट का आधा करना पड़ता है, मतलब हमारी जो ब्याज होगी वो चार प्रतिशत होगी। ये छह महीने का ब्याज है, क्योंकि ये जो आठ प्रतिशत दिया हुआ है ना, ये पर एनम है, पर एनम यानी एक वर्ष का, और जब आप अर्धवार्षिक रूप से कैलकुलेट करेंगे तो आठ प्रतिशत का आधा लगेगा, यानी छह महीने का ब्याज। तो फोर परसेंट का मतलब आप सब जानते हैं वन बाय ट्वेंटी फाइव होता है।
मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो है पहले वर्ष का पच्चीस अनुपात छब्बीस, दूसरे वर्ष में इसका डबल हो जाएगा यानी 625 और यहाँ 676 होगा, है ना। यहां से अगर देखा जाए तो इसको भी 676 करना जरूरी है, ठीक है, ये भी आपका 676 होगा। और यहां से अगर इसको देखा जाए तो अगर आपने इसमें 26 मल्टीप्लाई किया तो इसमें भी 26 मल्टीप्लाई करोगे साढ़े छह सौ रुपया हो जाएगा, ठीक। अब समझिए यहां से बात को कि आपने half yearly installment, two equal half yearly installment each of rupees इतना दिया, तो ये वैल्यू क्या है, ये है आपके किस्त है, ठीक है, इतने राशि की दो एक समान अर्धवार्षिक किस्त है ये। मतलब ये जो 676 है इसका वैल्यू दिया हुआ है सवाल में, यही तो हमारा किस्त होता है ना, इसका वैल्यू कितना दिया हुआ है 6760, मतलब इसमें हमने क्या किया 10 गुना कर दिया, 10 टाइम्स कर दिया। आपको interest निकालना है तो interest आप सिंपल सी बात समझिए कि यहां पर आपने कितना दिया interest, यहां पे आपने कितना दिया। यहां पर मैं देख रहा हूं 51 का interest दे रहे हैं, 625 और 676 का डिफरेंस। यहां पे यदि हम देखें तो 26 का डिफरेंस है, यानी 26 का interest दे रहे हैं। कुल मिला के यदि हम देखें तो टोटल interest हमने 77 का दे दिया। और चूंकि यहां पर 10 गुना हो रहा है, हमारे अनुपात में 10 गुने हो रहा है, तो इसमें भी 10 गुने करना होगा, तो ब्याज हमारा जो है वो कितना हो जाएगा सात सौ सत्तर रुपया, सेवन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज, ठीक। तो डी जो सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर देखते हैं। यहां पे दिया हुआ है a sum of rupees 8275 is borrowed at 20% at per annum compound interest is paid back in three equal installment compounded semi annually, what is the amount of each installment. तो देखिए 8275 रुपए को 20% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार ली जाती है और तीन समान अर्धवार्षिक किस्तों पर वापस किया जाता है। तो प्रत्येक किस्त की राशि क्या है हमें ज्ञात करनी है। तो समझिए यहां पर आप कि 20% जो है, 20% हमने पर एनम के हिसाब से यानी प्रतिवर्ष के हिसाब से दिया। जब पैसे लौटाने हैं तो अर्धवार्षिक रूप से लौटानी है किस्तों में, और वो भी आपको तीन किस्तों में से लौटाना है। तो मतलब n इक्वल टू थ्री तो होगा, लेकिन जो रेट है वो रेट आपका 20% नहीं रहेगा, क्योंकि 20% जो है ये 12 वर्ष का रेट है। आपको अर्धवार्षिक रूप से देना है तो ये आधा करना होगा यानी 10%, ठीक। अब तीन वर्ष की बात है तो घबराने की कोई बात नहीं, मैं आपको सारी बातें बताऊंगा। ये वन बाय टेन होता है इसका वैल्यू। प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो पहले वर्ष में दस अनुपात ग्यारह होगा, क्योंकि टेन और यहां पर वन आपका interest हो जाएगा। दूसरे वर्ष में इसका स्क्वायर यानी सौ अनुपात वन ट्वेंटी वन होगा। तीसरे वर्ष में इसका क्यूब यानी एक हजार अनुपात वन थ्री थ्री वन होता है। ये जो लास्ट वाला वैल्यू आया है ये हमारा किस्त होता है। ये जो आखिरी वाला वैल्यू आया ना, ये जो आखिरी वाला वैल्यू है यही हमारा इंस्टॉलमेंट होता है, ठीक है। समझ में आ गया यहां तक। अगर ये इंस्टॉलमेंट है तो आपको बताना है यहां पर इंस्टॉलमेंट का वैल्यू, तो हर वर्ष आपका इंस्टॉलमेंट सेम होगा, मतलब इसमें भी 11 मल्टीप्लाई करना होगा। यदि मैं इसमें 11 मल्टीप्लाई करूं तो ये 1100 हो जाएगा और ये आपका 1331 हो जाएगा।
वन थ्री थ्री वन होगा। और इसमें इसको वन थ्री थ्री वन बनाने के लिए वन ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई करना होगा, यानी बारह बारह सौ दस रुपया होगा ये, और ये वाला वैल्यू जो है ये वन थ्री थ्री वन हो जाएगा। अब बात समझ में आ रही है कि इक्वल इंस्टॉलमेंट है। टोटल प्रिंसिपल जो आता है वो इन तीनों को जोड़ने पर आता है। इन तीनों को जोड़ोगे दस यहाँ पे आ रहा है, दो प्लस एक तीन और एक प्लस एक प्लस एक तीन यहाँ पे। अब देखिए सवाल में दिया हुआ है कि जो उधार ली गई राशि थी वो तीन हजार तीन सौ दस रुपया थी, इसका मान आपको दिया हुआ था आठ हजार दो सौ पचहत्तर रुपया, ठीक। और आपको निकालना कितना है, आपको निकालना है वन थ्री थ्री वन का वैल्यू, तो वन थ्री थ्री वन का वैल्यू जो है ये इंस्टॉलमेंट है, यही हमें निकालना है, ठीक है। तो तीन वर्ष की बात हो चाहे दो वर्ष की बात हो, यही प्रोसेस आपको फॉलो करना है इंस्टॉलमेंट निकालने के लिए। और प्रिंसिपल आपको दिया था तो इन तीनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आता है वो प्रिंसिपल के बराबर होता है। तो ये थ्री थ्री वन जीरो जो है आठ हजार दो सौ पचहत्तर के बराबर होगा। वन थ्री थ्री वन का वैल्यू निकालना है तो कौन सी बड़ी बात है, one eight two seven five divided by three three one आ जाएगा जीरो, और यहाँ पे वन थ्री थ्री वन आएगा, ठीक। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए अगर मैं इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करूं तो देखिए थ्री थर्टी वन को अगर मैं यहां से इससे काटूं तो एट टू सेवन फाइव दिया हुआ है, दो बार कटेगा ये सिक्स सिक्सटी टू से, माइनस करने पर यहाँ पांच आ रहा है, यहाँ पर सोलह आ रहा है, और कहीं ना कहीं जो वैल्यू है ये इसका पांच गुना है, मतलब ये जो है इसको दस बार काटेगा थ्री थर्टी वन, इसको पच्चीस बार काटेगा, ठीक है। अगर मैं इसको और फर्दर कैलकुलेट करूं तो या तो इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली पच्चीस से इसका गुणा कर लेते हैं। पच्चीस से गुणा करोगे पच्चीस, पचहत्तर आएगा, पचहत्तर में पांच जोड़ने पर सेवेंटी सेवन होगा, फिर से पचहत्तर आएगा, पचहत्तर में सात जोड़ने पर एटी टू आएगा, फिर पच्चीस आ रहा है, पच्चीस में आठ जोड़ोगे तो थर्टी थ्री आएगा, ठीक है। और क्योंकि दशमलव एक है तो एक दशमलव यहां पर लग जाएगा, क्योंकि दस है ना नीचे तो एक दशमलव लगेगा, तो three three two seven point five, मतलब जो आंसर है वो ए वाला सही है, ठीक। क्लियर है यहाँ पर इस तरीके के सवाल को कैसे हैंडल करना है। अगर तीन बार भी अगर एन आ गया तो भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। यदि आपको फॉर्मूला पसंद यानी फॉर्मूला ही पसंद है और इससे आप सॉल्व नहीं करना चाहते तो सिंपल सी बात है, आप फॉर्मूला लगा सकते हैं। आपको ध्यान देना है कि ये हमने बोरो किया था तो एट टू सेवन फाइव हमारा बोरोड अमाउंट है। इंस्टॉलमेंट निकालना है तो एक्स आपका installment one plus ten by hundred होगा पहली बार का, plus x divided by one plus ten by hundred होगा दूसरी बार का, और one x divided by one plus ten by hundred होगा तीसरी बार का। तो इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, आपका एक्स का वैल्यू सेम आएगा, ठीक है, लेकिन इसकी कोई आवश्यकता नहीं है जब हमारे पास रेशियो अप्रोच दिया हुआ है, ठीक। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Surekha borrowed a sum of money and return it in two equal installment of five five two four seven each. If rate of interest is 7.5% per annum compounded yearly, the total interest paid by her was. तो फिर से एक ब्याज के ऊपर सवाल है।
सुरेखा ने एक धनराशि उधार ली थी और इसे प्रत्येक पांच हजार पांच सौ सैंतालीस रुपए के दो समान वार्षिक किस्तों पर लौटाती है। ब्याज की गणना वार्षिक की जाती है आधार पर, यदि और ब्याज की जो दर है वो साढ़े सात प्रतिशत है तो बताना है कि उसने भुगतान किया गया कुल ब्याज क्या है, ये ज्ञात करनी है। तो सबसे पहली बात आप ये समझिए कि ढाई परसेंटेज का मतलब हम सब जानते हैं, ढाई परसेंटेज का मतलब एक बटा चालीस होता है। पहले तो आप ये समझिए पच्चीस परसेंट एक बटा चार होता है, तो ढाई कर दिए तो एक दशमलव दशमलव लगा दिए तो नीचे दस एक बढ़ जाएगा। तो साढ़े सात परसेंट कितना होता है भाई, सेवन एंड हाफ परसेंट, मतलब इसका तो तीन गुना हो गया। अगर इसका तीन गुना हो गया मतलब ये थ्री बटा तीन बटा चालीस होगा कि नहीं होगा, बताइए भाई। मतलब देखिए साढ़े सात परसेंटेज का फ्रैक्शनल वैल्यू जो है ये थ्री बाय फोर्टी है, ठीक है। तो ये चीज आप मेंटली कैलकुलेट करना सीखिए, जितना ज्यादा परसेंटेज के ऊपर आपका कमांड होगा उतना ही ज्यादा आप तेजी से ये चीज को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो परसेंटेज के पहले वीडियो में ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट के रेशियो का सिंपल बात, अब यहां से प्रिंसिपल यदि चालीस है तो तीन interest होगा, फोर्टी थ्री अमाउंट हो जाएगा। ये पहले वर्ष की बात होगी। दूसरे वर्ष इसका स्क्वायर होगा, मतलब यहां पर सिक्सटीन हंड्रेड और इसका स्क्वायर निकालना आप लोग जानते हैं। पहले वीडियो में मैंने सबसे पहली बात जो कैलकुलेशन का बताया था tricks, उसमें बताया था पचास में सात कम है तो पच्चीस में सात कम करिए, पच्चीस में सात कम करोगे अट्ठारह आएगा और सात का स्क्वायर लिखोगे तो फोर्टी नाइन आएगा। मतलब ये वन एट फोर नाइन इसका स्क्वायर है। और क्योंकि यहां हमने स्क्वायर किया तो यहां पर भी फोर्टी थ्री का स्क्वायर, यहां पर भी फोर्टी थ्री मल्टीप्लाई करना होगा और फोर्टी थ्री में चालीस मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो, फिर चार से यानी कि बारह और सोलह, मतलब सोलह में एक जोड़ोगे तो सत्रह आएगा, वन सेवन टू जीरो यहां पर आ रहा है। और ये फोर्टी थ्री का स्क्वायर है तो यहां पर वन एट फोर नाइन आएगा, ठीक। अब आप बताइए कि सवाल में निकालना क्या है हमें, सवाल में क्या निकालना है। देखिए हमें दिया हुआ है कि फाइव फाइव फोर सेवन हमने इंस्टॉलमेंट दिया, मतलब आपको वैल्यू दिया हुआ है इस वन एट फोर नाइन का, जिसका वैल्यू है five five four nine, five five four nine, four seven sorry, मतलब डायरेक्ट की डायरेक्ट इसका तीन गुने हो रहा है। मतलब हमारे रेशियो में जो भी वैल्यू है उसमें आपको मल्टीप्लीकेशन फैक्टर याद रखना है, तीन गुने करने पर रुपीज में जो वैल्यू है वो निकल जाएगा। अब सवाल है आपको interest निकालने का, यानी ब्याज निकालने की बात हो रही है। तो देखिए यहां पर और यहां पर हमने दिया तो कितना दिया, दूसरे वाले में हमने टू फोर्टी नाइन रुपया दिया एक्स्ट्रा, क्योंकि सोलह सौ आपका प्रिंसिपल और अमाउंट एट फोर्टी नाइन। पहले वाले में देखोगे तो यहाँ वन ट्वेंटी नाइन रुपीज एक्स्ट्रा हम दे रहे हैं, वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। यदि मैं दोनों को जोड़ दूं तो यहां से समझ में आ जाएगा कि हमने टोटल वैल्यू दिया तो कितना दिया। यहां नौ है, नौ है, अट्ठारह हो जाएगा दोनों को जोड़ने पर। दो प्लस चार, छह प्लस एक करोगे तो सात आ जाएगा, दो प्लस एक मतलब थ्री सेवेंटी एट हम दे रहे हैं। मतलब अगर इसका वैल्यू थ्री सेवेंटी एट है जो कि हमारा ब्याज आया, इसमें तीन गुना करना होगा। थर्टी सेवन से तीन गुना मतलब वन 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 जीरो होता है, वन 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 जीरो होता है। और यहाँ पर और टोटल आठ और देना है तो थ्री इंटू आठ करोगे तो यहाँ चौबीस आ जाएगा, दोनों को जोड़ने पर वन वन थ्री फोर रुपया हो जाएगा, वन वन थ्री फोर रुपया, ठीक। तो यहां से जो सवाल का सही उत्तर है वो बी ऑप्शन ही इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। चलिए अब दो सवाल और देखेंगे इस वीडियो में। यहां पर दिया हुआ है अगला सवाल, a person took a loan of six thousand for three years and five percent per annum, he replaced he repaid two thousand one hundred each at the end of first year at the end of first two years. How much amount should he pay at the end of third year to clear all his debt? देखिए, तीन साल में पांच प्रतिशत के हिसाब से व्यक्ति जो है वो छह हजार रुपए का ऋण लेता है और उन्होंने पहले दो वर्षों में दो किश्त लेता है वो, जिसमें कि इक्कीस सौ रुपए का वो दोनों किस्तों को चुका देता है। उसे अपने सभी ऋण को चुकाने के लिए तीसरे वर्ष के अंत में कितना ब्याज देना होगा, यानी टोटल अमाउंट कितना देना होगा, ये निकालना है। देखिए, ये सवाल जो है इसको मैंने शुरुआती तौर पे भी आपको बताया है और अब फिर से हम इस चीज को डिस्कस कर लेते हैं। वन, ठीक है, जब हमने इंस्टॉलमेंट नहीं पढ़ा था तभी भी मैंने आपको बता के रखा हुआ है, ठीक। अब समझते हैं यहां पर कि छह हजार रुपए यदि मेरा मूलधन है, इसमें जब आप पांच परसेंट दोगे तो पांच परसेंट मतलब इसका तीन सौ रुपए और दोगे, तो ब्याज दो देने के बाद, यानी ब्याज देने के बाद टोटल अमाउंट जो हमें देना वो आपका सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपया हो जाएगा पहले साल के एंड में। लेकिन पहले साल के एंड में जो है आपने यहां पर इक्कीस सौ रुपया चुका दिया, क्योंकि हर साल के एंड में हम इक्कीस सौ रुपए चुका रहे हैं। जैसे ही आप चुकाओगे तो अगले साल आपके पास फोर्टी टू हंड्रेड रुपया बस बचेगा पेमेंट के लिए। अब इसमें फिर से पांच परसेंट का ब्याज आपको देना है, तो सबसे पहले तो दस परसेंट इसका फोर ट्वेंटी होगा और चार सौ बीस यदि इसका दस परसेंट है तो पांच परसेंट चार सौ बीस का आधा यानी दो सौ दस रुपए आपका ब्याज होगा। अब इन दोनों को जैसे मैं जोड़ दूं तो दोनों को जोड़ने पर फोर फोर वन जीरो रुपया आएगा कि नहीं, यानी इतना हमारा टोटल ब्याज है सेकेंड ईयर के एंड में, टोटल अमाउंट इतना हमको पे करना है, ठीक है। और फोर फोर वन जीरो में से फिर से आपने इक्कीस सौ रुपए दे दिया होगा, क्योंकि आप यही तो कर रहे हैं, यहाँ पर इक्कीस सौ रुपए हम लौटाते जा रहे हैं, पहले साल और दूसरे साल में दोनों में हमने लौटा दिया, मतलब प्रिंसिपल जो बचा अगले साल के लिए यानी तीसरे वर्ष के शुरुआत में, इसमें से इक्कीस माइनस करना होगा तो टू थ्री वन जीरो रुपया आ जाएगा। अब तीसरे साल के एंड में कितना हमें देना है, ये हमारे पास चार ऑप्शन है, तो आपको बस इसमें इसका पांच परसेंट जोड़ना है और पांच परसेंट जोड़ना बहुत आसान है क्योंकि आप जानते हैं इसका दस परसेंट जो है टू थर्टी वन है और टू थर्टी वन का आधा कर लोगे तो एक सौ पंद्रह और दशमलव पांच आ जाएगा, ठीक है। तो इसको दोनों को जोड़ लेते हैं तो पांच दशमलव, दशमलव के आगे पांच आएगा, फिर पांच प्लस यहाँ शून्य है तो पांच आएगा, एक प्लस तीन करो, एक प्लस एक करोगे तो दो आएगा और तेईस में एक जोड़ोगे तो चौबीस आ जाएगा। Two four two five point five, two four two five point five, मतलब ये जो ए है ये सवाल का सही उत्तर होगा, ठीक है। तो शुरुआती तौर पे भी मैंने आपको जब कंपाउंड interest में जब इंस्टॉलमेंट का नहीं पढ़ाया था तभी भी मैंने इस तरह का सवाल लिया हुआ है। हमारा जो मेथड वन था उसमें भी मैंने इस तरीके का सवाल लिया था कि इस तरीके के सवाल को कैसे हल करना है। यही नहीं, मैंने आपको यह भी बता के रखा है कि अगर इस केस में कंपाउंड interest और सिंपल interest का डिफरेंस पूछा जाए तो भी मैंने आपको बताया हुआ है पहले ही वीडियो में कंपाउंड interest कैसे सॉल्व करना है। लेकिन जब आपको डायरेक्टली अमाउंट पूछ रहा है तो ये बेस्ट अप्रोच है, आप डायरेक्टली यहाँ पर पांच परसेंट जोड़िए इक्कीस सौ घटाइए, पांच परसेंट जोड़िए इक्कीस सौ घटाइए और लास्ट में पांच परसेंट और जोड़ दीजिए, टोटल जो वैल्यू आएगा यही हमारा अमाउंट पेमेंट होगा लास्ट में, ठीक। चलिए एक आखिरी सवाल देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है Suresh purchased a television cost rupees thirteen thousand two forty on a term that he has to require to pay some cash down payment followed by two nine four at the end of first year, six two nine two at the end of second year and one three three one at the end of third year.
Interest charge is ten percent per annum, calculate the cash down payment. देखिए सुरेश ने क्या किया, टेलीविजन खरीदा जिसकी कीमत जो है वो है तेरह हजार दो सौ चालीस रुपया, जिसके पहले उन्होंने पहले साल के अंत में और पहले साल के अंत में इतना रुपया, दूसरे साल के अंत में इतना और तीसरे साल के अंत में इतना रुपया देकर पूरा भुगतान कर दिया। अब आपको बताना है कि 10% अगर चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में यदि हम देते हैं तो नगद अग्रिम भुगतान कितना है, ये आपको निकालना है। अब देखिए यहां पर आपको प्रत्येक वर्ष में इतना इतना पैसा हमने चुकाया है, यह दिया हुआ है। तो आप ये जानते हैं कि प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो, यहां पर मैं प्योरली पहले वर्ष, दूसरे वर्ष और तीसरे वर्ष की बात करूंगा। अभी तक हम जो देख रहे थे वो पूरे के पूरे तीनों वर्षों का हम देख रहे थे, लेकिन अब मैं केवल पहले वर्ष का रेशियो, केवल दूसरे वर्ष का रेशियो, ठीक है, सेकेंड ईयर का रेशियो और केवल थर्ड ईयर के रेशियो की बात करूंगा। तो आप जानते हैं इसका अनुपात दस अनुपात ग्यारह होता है, यहां पे भी दस अनुपात ग्यारह होता है और यहां पे भी दस अनुपात ग्यारह होता है। यहां पर यदि आपने लास्ट में वन थ्री थ्री वन देकर पूरा का पूरा अमाउंट को क्लियर कर लिया, मतलब यहां पर अगर 11 बराबर इतना है, मतलब यहां पर 121 रुपया, मतलब 121 हमारा मल्टीप्लिकेशन फैक्टर है, तो तीसरे साल के शुरुआती तौर पे, तीसरे साल के शुरुआती तौर पे ये जो 10 है इसका मान कितना हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा one two one zero, one two one zero रुपया। लेकिन आपने यहां पर पिछले वर्ष में यानी कि सेकेंड ईयर के एंड में, ठीक है, थर्ड ईयर के एंड में इतना दिया था, सेकेंड ईयर के एंड में इतना रुपया पेमेंट कर दिया था, मतलब यहां पर आपने अगर सेकेंड ईयर के एंड में इतना पेमेंट कर दिया तो इसमें यदि मैं ये अमाउंट जोड़ दूं यानी सिक्स टू नाइन टू रुपया जोड़ दूं वन टू वन जीरो में, तो टोटल आ जाएगा टू, यहां पर जीरो एक, यहां पर आ जाएगा पांच और सात हजार पांच सौ दो रुपया। अब यहां से इसका वैल्यू जो है वो यहां पर सेवन फाइव जीरो टू है, मतलब कि यहां से सेवन फाइव जीरो टू जो वैल्यू है इसमें से आपने इतना भुगतान किया होगा और इतना भुगतान करने के बाद ये वैल्यू बचा होगा, ठीक। तो मैंने क्या किया, इन, इस वैल्यू को इसमें जोड़कर यहां पर यह मान लिया कि दूसरे साल के अंत में इतना अमाउंट हुआ होगा, ठीक। तो 11 का वैल्यू इतना है तो बताइए एक का मान हो जाएगा यहां से 11 से काटने पर 6, फिर 66 के बाद 90 आ रहा है तो 8 बार कटेगा, फिर 2 आ रहा है, मतलब सिक्स ट्वेंटी, सिक्स एटी टू है मल्टीप्लीकेशन फैक्टर। मतलब दूसरे साल के शुरुआती तौर पे जो 10 है इस 10 का मान हो जाएगा, इस 10 का मान हो जाएगा 6820 रुपया। अब इसमें भी आप समझिए कि पहले वर्ष के अंत में हमने इतना पैसा चुका दिया था, इतना पैसा चुकाने का मतलब इन दोनों को जोड़ देंगे तो यहां पर आ जाएगा पहले वर्ष के एंड में हमारे पास वैल्यू कितना था 2794 में यदि मैं जोड़ दूं 6820, जैसे ही जोड़ोगे तो यहां पर 4 आ जाएगा, यहां पर 11 आ जाएगा, यहां पर 16 आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा 9, 9614, मतलब ये जो 11 है इसका मान है 9614, ठीक। मतलब आप समझिए यहां से कि हमारा जो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर है वो कितना है, 8 से गुणा करोगे 88, फिर 81 आ रहा है तो 7 से जाएगा, फिर यहां पर 4 आ रहा है यानी 44 जाएगा। मतलब ये जो शुरुआती तौर पे आपका जो बकाया राशि है, बकाया राशि पर जो ब्याज लगता है ना, तो 10 का मान अगर 11 में 874 मल्टीप्लाई करने पर इतना बना तो 10 में भी इतना मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू आ जाएगा यहां से 8740, 8740। मतलब कि यहां पर जो शुरुआती तौर पे बकाया राशि जो है वो 8740 है। अब समझिए यहां से कि आपने जो टोटल अमाउंट दिया था, आपने जो टोटल अमाउंट दिया था वो टीवी का इतना था और बकाया राशि इतना है। अब आपसे क्या पूछ रहा है, कैश डाउन पेमेंट पूछ रहा है। तो बकाया राशि क्या होता है, कैश डाउन पेमेंट करने के बाद जो वैल्यू बचता है वही होता है। मतलब इसका और इसका अंतर, मतलब तेरह हजार दो सौ चालीस रुपया माइनस आठ हजार सात सौ चालीस रुपया, इसका दोनों का अंतर लेंगे, यहां पर जीरो आ जाएगा, ठीक है। तेरह से काटोगे तो ये बारह आ जाएगा, यहां पर बारह में से सात गया तो बचा पांच और यहां पे फोर फाइव डबल जीरो, चार हजार पांच सौ रुपया जो है इतना आपने नकद पेमेंट किया होगा और उसके बाद बकाया राशि इतना बचा होगा, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, इसका और इसका अंतर देख रहे हैं, तो इतना इतना वैल्यू आपने पेमेंट कर दिया तो इतने पर ही आपका interest लगेगा। लेकिन क्योंकि यहां पर चक्रवृद्धि ब्याज है तो चक्रवृद्धि ब्याज में ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन काम करता है, तो यहां पर ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन लगा हुआ है। अब कुछ लोगों को डाउट आ रहा होगा कि सर यहां पर तो आपने बताया था कि इस तरीके से इसको स्क्वायर करना है, जब हम यहां पर डिस्कशन कर रहे थे तो हम यहां पर स्क्वायर करते चल रहे थे, तो यहां पर हम यहां पर ऐसा स्क्वायर क्यों नहीं कर रहे हैं, सिंपल सिंपल क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि भाई यहां पर जो हमने लिखा है रेशियो, ये फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर का रेशियो, सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर का रेशियो, ये थर्ड ईयर से फोर्थ ईयर का रेशियो है। लेकिन पहले जब हम लिख रहे थे वो directly first year to first year का सेकेंड ईयर का रेशियो, सेकेंड वाले लाइन में हम लिखते थे first year to second year का रेशियो, और तीसरे लाइन में जब हम लिख रहे थे तो first year to third year का रेशियो लिख रहे थे। लेकिन यहां पर डायरेक्टली उस उस ईयर का रेशियो है, ठीक है, तो इसलिए यहां पर इस तरीके से लिखा हुआ है। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं और आशा करता हूं कि इंस्टॉलमेंट से रिलेटेड कोई भी सवाल आपके एग्जाम में आ जाए तो वो आपसे जरूर बनेंगे, ठीक है। आपके एग्जाम से एक लेवल आगे मैंने यहां पर आपका प्रिपरेशन कराया है और अगर आपके एग्जाम में इंस्टॉलमेंट से रिलेटेड कोई भी सवाल आता है वो आपसे जरूर बनना चाहिए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम यहां पर और बेहतर कंटेंट जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है उसमें और बेहतर करें। चलिए थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम एक नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे। इसके साथ ही इस वीडियो के साथ आपका compound interest, simple interest, installment पूरी तरह से कंप्लीट है। वीकेंड में आपको और भी क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए, जो कि आपके installment, compound interest और, अ, साथ ही साथ और जो टॉपिक आने वाले हैं उससे रिलेटेड होंगे। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।